Live. Hello everyone, a very good morning to all. कैसे हैं आप सभी? जैसा आप लोग जानते हैं कि SSC JE के क्रैश कोर्स में हमारी highway engineering की क्लासेस चल रही हैं डेली सुबह आठ बजे, और आज हम लोग उसी कोर्स को फर्दर आगे कंटिन्यू करते हुए एक नया चैप्टर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। और जैसा आप लोगों को पता भी है कि कल हम लोगों ने traffic engineering कवर किया था और आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो highway materials के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। एक बार जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए सभी को वॉइस क्लियर आ रही है। Very good morning everyone. So आज highway materials टॉपिक जो हम लोगों को कवर करना है, बेसिकली मटेरियल्स से बहुत सारे ना वन वन मार्क के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका स्टेट एग्जाम हो गया या SSC JE एग्जाम हो गया, जो भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स हैं, कि इस मटेरियल की कौन सी प्रॉपर्टीज रिक्वायर है अगर आप उसको एज अ कंस्ट्रक्शन मटेरियल जो है वो रोड पर यूज़ कर रहे हो, तो उन मटेरियल्स की प्रॉपर्टी और उन प्रॉपर्टीज़ को चेक करने के लिए कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं उनके बारे में हम लोग आज की क्लास में सीखने वाले हैं। Very good morning everyone. So आज हम highway materials के बारे में डिस्कस करेंगे। सो, आज की क्लास का जो हमारा टारगेट रहने वाला है वो है, सबसे पहले तो हम लोग डिस्कस करेंगे सॉइल और सॉइल पर किए जाने वाले डिफरेंट टेस्ट, जो कि हमारा सबसे पहले एक बेसिक मटेरियल रहेगा। उसके बाद जो रोड कंस्ट्रक्शन में एग्रीगेट्स का यूज़ किया जाता है, एग्रीगेट्स की कौन सी प्रॉपर्टीज़ रिक्वायर है उन प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानेंगे और उन प्रॉपर्टीज़ को चेक कैसे किया जाता है, लैब में टेस्ट कौन से परफॉर्म किए जाते हैं, तो प्रॉपर्टीज ऑफ रोड एग्रीगेट्स और टेस्ट कौन से परफॉर्म किए जाते हैं, तो टेस्ट ऑन रोड एग्रीगेट्स जानेंगे। और नेक्स्ट हमारा जो पार्ट रहेगा कि बिटुमिन, उसकी प्रॉपर्टीज और बिटुमिन की प्रॉपर्टीज को चेक करने के लिए जो टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं। तो बेसिकली आज की क्लास में हमने ज़्यादातर चीज़ें जो सीखनी है वो हमारी यहाँ पर थियोरेटिकल रहने वाली है, और थियोरेटिकल यहाँ से वन मार्क का match the following type question भी आ सकता है। यहाँ से ESC pre, even GATE, आपके स्टेट एग्जाम, SSC JE सब में सवाल आ रखे हैं, तो किसी भी टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। मैच द फॉलोइंग में बोल देगा कि आप प्रॉपर्टीज के साथ मैच करो कि कौन सी प्रॉपर्टी सही मैच कर रही है, सही डेफिनेशन बता रही है, या इस प्रॉपर्टी को चेक करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है। तो लास्ट में हम जैसे कि डेली क्लासेस में कर रहे हैं, पहले हम थियोरेटिकल पार्ट कवर करेंगे और क्लास के लास्ट में कुछ हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि इस बेसिकली uh, इस चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। और मैं मानकर चल रही हूँ आपने traffic engineering रिवाइज कर लिया होगा, कल की लाइव क्लास के बाद उसको रिकॉर्डेड देखा होगा और चीज़ें आपको शायद समझ में आई होंगी और क्वेश्चंस भी आपके बन रहे होंगे। ठीक है, चलिए तो शुरू करें। कितने लोग हैं जिन्होंने पहले highway material पढ़ रखा है? देखिए ये वो चैप्टर है क्योंकि ये थ्योरेटिकल है और आधे से ज़्यादा चीज़ें इसमें याद रखने वाली हैं।
तो अभी की क्लास में आपको ये साथ साथ लिखते जाना है कि कौन सा टेस्ट है, कौन सी प्रॉपर्टी बता रही हूँ, और जो चीज़ें आपको बोलूँगी कि ये वैल्यू याद रखना, ये पेपर में आई है, तो जहाँ पर भी इंपॉर्टेंट बोल दिया मतलब वो किसी ना किसी स्टेट AE JE में आ ही रखा है, ठीक है। उसको साथ साथ में कहीं ना कहीं लिखते जाना, आधे से ज़्यादा चीज़ें क्लास में ही याद हो जाएंगी। अगर लिखोगे तो लास्ट में जो हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जो लास्ट में हम क्विज सॉल्व करते हैं, तो उसके क्वेश्चंस भी आप आसानी से लगा पाओगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे Highway Materials में सॉइल के बारे में। अब सॉइल की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ की अगर मैं बात करूं, जिसने नहीं, अच्छा नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, जिसने नहीं पढ़ा है तो वो ध्यान लगा के यहाँ पर सुनिए, है ना, और इधर उधर ध्यान नहीं जाना चाहिए, नहीं तो बीच में जब हम मैं प्रोसीजर बता रही होंगी तो आपको समझ में नहीं आएगी चीज़ें। चलो देखिए, तो अभी हम सबसे पहले सॉइल के बारे में जानेंगे। तो अगर मैं सॉइल की बात करूं तो सॉइल पे बहुत सारे अलग-अलग टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं उसकी अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ को जानने के लिए, जो आपने सॉइल मैकेनिक्स में मैं मानकर चलती हूँ कि आपने पढ़ लिया होगा, ठीक है। तो अब कुछ टेस्ट जो यहाँ पर जानने के लिए ज़रूरी है मैं वो बताने वाली हूँ। इसके अलावा जैसे डायरेक्ट शियर टेस्ट है, ट्राइक्सियल टेस्ट है, उन सब की, अ, पूरा प्रोसीजर, वो कैसे परफॉर्म किया जाता है, क्यों परफॉर्म किया जाता है, ऑलरेडी आप सॉइल मैकेनिक्स में पढ़ चुके हो, ठीक है। चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो अगर मैं सॉइल की बात करूं, हम यहाँ पर दो मेजरली दो इंपॉर्टेंट टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला है प्लेट बियरिंग टेस्ट, या इसे लोड टेस्ट भी बोला जाता है या प्लेट लोड टेस्ट भी बोला जाता है, जो बेसिकली सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी को चेक करने के लिए किया जाता है। बियरिंग मतलब सॉइल कितना लोड बियर कर पाएगी, कितना लोड कैरी कर पाएगी, वो प्रॉपर्टी चेक करनी है तो प्लेट बियरिंग या लोड टेस्ट परफॉर्म करेंगे। दूसरा टेस्ट है सीबीआर टेस्ट, जिसको कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो टेस्ट भी बोलते हैं। जब हम इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं, इससे जो रिजल्ट आता है उससे हम लोग पेमेंट की थिकनेस डिसाइड कर सकते हैं कि कितना हमें पेमेंट की थिकनेस प्रोवाइड करनी है। अब डिफरेंट टाइप ऑफ पेमेंट कौन-कौन सी होती है, उनकी क्या प्रॉपर्टीज है और कैसे उसमें लोड ट्रांसफर होता है, वो हमने कल की क्लास में सीखना है। तो स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल और साथ-साथ में पेमेंट की थिकनेस डिसाइड करने के लिए सीबीआर टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। और आपने, आप में से बहुत से लोगों ने कॉलेज में सीबीआर टेस्ट परफॉर्म भी किया होगा, है ना। अब सबसे पहले हम प्रोसीजर जानेंगे। सबसे पहले प्रोसीजर जानेंगे अपना प्लेट लोड टेस्ट का। प्लेट लोड टेस्ट का सबसे पहले मैं आपको एक जनरल आइडिया दे रही हूँ, आप वो सुनिए, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगी वो ध्यान रखना, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी निकालनी है। तो सबसे नीचे मैंने क्या किया, एक रफ समरी सुन लीजिए इस टेस्ट की होती क्या है। अब हमने क्या किया, एक सर्कुलर प्लेट ली। इस सर्कुलर प्लेट का कोई डायमीटर बता सकता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए।
स्टैंडर्ड एक सर्कुलर प्लेट ली और जिस सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी निकालनी है उसके ऊपर इसे प्लेस किया। धीरे धीरे हमने इसके ऊपर लोड लगाया। जब लोड लगाएंगे तो मैम हमारी सेटलमेंट आएगी। अब यहाँ पर सॉइल है, इसके ऊपर मैं एक प्लेट रख देती हूँ और धीरे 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 इस पर लोड लगाती हूँ तो सॉइल क्या करेगी, सेटल होगी। जब सॉइल में सेटलमेंट आएगी तो उस सेटलमेंट को हमने चेक किया। सेटलमेंट को चेक करने के लिए आप क्या देख रहे हो, डायल गेज लगे हुए हैं, तीन डायल गेज लगे हुए हैं, क्योंकि हो सकता है कि सेटलमेंट इवन ना हो, यहाँ पर वन एम एम हो या वन पॉइंट फाइव हो, यहाँ दो हो, तो तीनों की जो एवरेज वैल्यू आएगी उसको मैं अपना सेटलमेंट मानूंगी यहाँ पर कि उतनी प्लेट सेटल हुई है। तो देखो हुआ क्या, ये एक सर्कुलर प्लेट थी, मैंने इस पे लोड लगाया, लोड लगाने की वजह से क्या होगा मैम, धीरे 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 ये सेटल करेगी। तो लोड और सेटलमेंट ये दो वैल्यूज क्या हमें मिल जाएंगी। तो जब मुझे लोड पता है तो अगर मुझे प्रेशर निकालना है तो प्रेशर आप कैसे निकालोगे? मैंने बोल दिया लोड आप लगा रहे हो, लोड लगाने की वजह से प्लेट हमारी सेटल हो रही है, सेटलमेंट को डायल गेज से मैं चेक कर रही हूँ। तो मैंने कहा कि अगर मैं प्रेशर की फॉर्म में बात करूं तो प्रेशर बोलोगे लोड अपॉन एरिया। कितना लोड लगा रहे थे हमें पता है, कितने एरिया में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो कैसे निकाल सकते हैं मैम? ये जो सर्कुलर प्लेट आप बता रहे हो, अगर ये सर्कुलर है तो पाई बाय मतलब यहाँ पर पाई आर स्क्वायर करके हम यहाँ पर क्या निकाल सकते हैं, इसका एरिया निकाल सकते हैं। बताइए, ये सर्कुलर प्लेट है, इसका एरिया निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो प्रेशर अगर मुझे प्रेशर की फॉर्म में बताना है तो लोड अपॉन एरिया कर लेंगे। अब मैंने प्रेशर क्यों बोला, अब हम इसका स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसीजर जानेंगे। आपको इतना पता चल गया कि प्लोट, प्लेट लोड टेस्ट में एक प्लेट होगी, तीन डायल गेज लगे होंगे, हम लोड लगा रहे होंगे, हमारे पास लोड की वैल्यू होगी, प्रेशर की वैल्यू होगी और सेटलमेंट की वैल्यू होगी। ठीक है, अब, अब देखना अब हमें क्या करना है। तो सबसे पहले जो प्लेट लोड टेस्ट होता है किस लिए किया जाता है, जो सॉइल सबग्रेड है, जो सबसे नीचे वाली लेयर है, वो कितना लोड कैरी कर पाएगी, उसकी, अ, लोड बियरिंग कैपेसिटी को चेक करने के लिए ये टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें जो जनरली स्टैंडर्ड प्रेशर अप्लाई किया जाता है दैट इज 0.07 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है। एग्जाम में ये पूछा गया है कि जब आप प्लेट लोड टेस्ट परफॉर्म करते हो तो वहां से जो रिजल्ट आता है वो किस यूनिट में बताते हो। तो प्लेट लोड टेस्ट से जो रिजल्ट आएगा उसको किस यूनिट में बताया जाता है, मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन। किस टर्म में डिफाइन किया जाता है, मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन। अब ये क्या है उसको समझते हैं। Data from this test is applicable दोनों ही पेमेंट डिजाइन के लिए, चाहे आप फ्लेक्सिबल कर रहे हो चाहे आप रिजिड पेमेंट डिजाइन कर रहे हो, जो हम इस टेस्ट को परफॉर्म करेंगे वहां से जो डेटा आएगा इन दोनों ही पेमेंट के डिजाइन के लिए हेल्पफुल होगा। और अब यहाँ पर जो हम स्टैंडर्ड डायामीटर की प्लेट यूज करते हैं वो कितनी है, 75 सेंटीमीटर। ये आपका एग्जाम में पूछा जाता है कि स्टैंडर्ड डायामीटर ऑफ प्लेट कितना यूज किया जाता है, 75 सेंटीमीटर। अब ध्यान से देखिएगा, अब आप बोलेंगे मैम लोड क्या किया, अब प्लेट थी, हमने ऊपर से लोड लगाया और लोड लगाने से प्लेट धीरे धीरे सेटल हुई। हमें कब तक लोड लगाना है, हमें कब तक लोड लगाना है, मतलब कब इस टेस्ट को रोकना है, तो वो हमें पता होना चाहिए। तो क्या बोला है कि load over the plate is applied और फिर हम सेटलमेंट नोट करेंगे, तीन डायल गेज जो वहां पर लगे हुए हैं, और कब तक, जब तक सेटलमेंट 1.75 mm ना मिल जाए। अब हमारे पास मैम तीन डायल गेज लगे थे जो प्लेट के ऊपर थे, और ये क्या मेजर कर रहे थे कि हमारी प्लेट जो है वो कितना सेटल कर रही है। तो जब तक मैम एवरेज सेटल, सेटलमेंट मुझे 1.75 mm ना मिल जाए तब तक मुझे इस टेस्ट को परफॉर्म करते रहना है, इस पर लोड लगाते रहना है। अब जब ये मिल गया, अब क्या करना है, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम यहाँ पर एक कर्व बनाएंगे। वो कर्व किस किस के बीच में बनेगा, ध्यान से देखिएगा। अब मैं यहाँ पर एक कर्व बनाऊंगी, उसमें मैंने क्या किया, एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में किसको लिखते हैं, देखिए जो मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन के है, मैंने ये टेस्ट परफॉर्म किया, मुझे लोड की वैल्यू मिल गई, मुझे प्रेशर पता है, एरिया पता है और सेटलमेंट पता है। जो मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन के होता है वो किसके बराबर होता है, पी अपॉन डेल्टा के। के किसके बराबर होता है, पी अपॉन डेल्टा। अब ये डेल्टा क्या है, डेल्टा रिप्रेजेंट कर रहा है सेटलमेंट। अगला क्वेश्चन जो यहाँ से पूछा जाएगा, और ये कितनी सेटलमेंट होती है कोई बता सकता है? जब मैं मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन के निकालूंगी तो मैंने क्या किया होगा मैम, जैसे जैसे लोड बढ़ा रहे हो वैसे वैसे हमारा सेटलमेंट क्या करेगा मैम, जैसे जैसे लोड बढ़ाओगे वैसे वैसे हमारा सेटलमेंट की वैल्यू भी बढ़ती जाएगी। तो एक काम करते हैं, प्रेशर केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में इस तरफ लिख लेते हैं और जो सेटलमेंट है उसको मैं सेंटीमीटर में यहाँ पर लिख लेती हूँ। तो मैम आपने 1.75, हमने इस टेस्ट को कब तक परफॉर्म किया, जब तक सेटलमेंट 1.75 mm ना मिल जाए, ठीक है। तो अब आपने जैसे जैसे लोड बढ़ाया मैम सेटलमेंट बढ़ती गई। जब हमारा सेटलमेंट 1.25 mm था या 0.125 सेंटीमीटर था, आपने क्या चेक करना है मैम, जब सेटलमेंट 0.125 सेंटीमीटर है उस टाइम पर हमारी प्रेशर की वैल्यू कितनी है, तो उस टाइम पर हमारी जितनी प्रेशर की वैल्यू होगी आप यहाँ पर पुट करोगे और हमें रिजल्ट मिल जाएगा मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन के का। तो के को हम क्या लिख सकते हैं, P अपॉन 0.125। तो पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा, स्टैंडर्ड प्लेट का डायमीटर 75 सेंटीमीटर है, जब के निकालते हो तो कितनी सेटलमेंट पे निकालते हो, 0.125 सेंटीमीटर पर। अब मुझे बताइए P है प्रेशर, नीचे लिखा है सेटलमेंट। जो modulus of subgrade reaction K होगा उसकी यूनिट्स क्या होंगी? जो modulus of subgrade reaction K होगा, क्या कोई उसकी यूनिट बता सकता है? ये भी आपसे एक नंबर का सवाल पूछा जाएगा। तो मैंने सेटलमेंट निकाली, मैम लोड निकाला। अब हमने स्टैंडर्ड एक टर्म यहाँ पर डिफाइन करी कि जब मैं पेमेंट डिज़ाइन करूँगी तो उसमें मुझे इस के को कहीं ना कहीं पुट करना पड़ेगा, ठीक है। इस के को कहीं ना कहीं पुट करना पड़ेगा। ये फ्लेक्सिबल में भी काम आएगा, रिजिड में भी काम आएगा। अब स्टैंडर्ड डिफाइन किया, जब इतनी सेटलमेंट होगी तो के की वैल्यू हमारे पास निकल कर आएगी। अब यहाँ पर आप गलती कर रहे हो जो केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर बता रहे हो। अगर मान लीजिए ये हमारे पास P की वैल्यू केजी, प्रेशर क्या होता है, लोड अपॉन एरिया, तो केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर P जो है वो न्यूमिनेटर में है, डिनोमिनेटर में किसको लिख रहे हो मैम, सेटलमेंट को लिख रहे हैं, तो ये सेंटीमीटर हो गया। तो K की यूनिट अगर मुझसे पूछी जाए तो वो कितनी बन जाएगी, केजी पर सेंटीमीटर क्यूब। तो मुझसे अगर एग्जाम में पूछा जाए कि modulus of subgrade reaction K का यूनिट क्या होता है, तो केजी पर सेंटीमीटर क्यूब होता है। क्लियर हो गया सबको? तो यहाँ से आपको कुछ कुछ वैल्यूज याद रखनी है। क्या क्या वैल्यूज याद रखनी है? Modulus of subgrade reaction K is P by delta, unit is kg per centimetre cube. कितने लोड पर वैल्यू निकालनी है, सॉरी कितनी सेटलमेंट पर, 0.125 सेंटीमीटर पर, और स्टैंडर्ड प्लेट हम जो यूज करते हैं उसका डायमीटर। क्लियर हो गया? अच्छा, ये अगर आपको समझ में आ गया, आप मुझे बताइए जितनी ज्यादा के की वैल्यू आएगी वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सॉइल की लोड कैरिंग कैपेसिटी उतनी ज्यादा है या कम है? तो अगर मुझे यहाँ पर रिलेट करना हो कि K is directly proportional to its bearing capacity या इनवर्सली, तो मुझे एक बार ये आंसर बता दो, क्या लगता है आपको इस रिजल्ट से? अरे न्यूटन भी ले सकते हो, केजी भी ले सकते हो, ठीक है। अब लोड है, आप लोड को न्यूटन में भी डिफाइन कर सकते हो, केजी में भी, कहीं पर कोई गलती नहीं होगी। आप लोड प्रेशर जो लेना चाहते हो, प्रेशर को लोड अपॉन एरिया करोगे तो केजी की जगह न्यूटन भी ले सकते हो। अब मैम क्या होगा कि जब हम modulus of subgrade reaction K निकालेंगे तो के की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा लोड कैरिंग कैपेसिटी होगी सॉइल की, या उतनी कम होगी। ये हमें कैसे पता चलेगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कुछ लोग कह रहे हैं और कुछ कह रहे हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो अब बोल रहे हैं कि ये डेल्टा जो होता है ना, ये डेल्टा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि हमारा सॉइल कितना सेटल हो रहा है जब हमने पी लोड लगाया, यही रिप्रेजेंट कर रहा है। अच्छा, अब अगर मैम इसको कंपेयर करना है कि K के साथ हमारी P की वैल्यू ज़्यादा आएगी या कम आएगी, किसी एक चीज़ को कांस्टेंट मानना पड़ेगा। जो लोग बोल रहे हैं K is directly proportional to bearing capacity, K is directly proportional to bearing capacity, उनका कहने का मतलब है कि मैम जितनी ज़्यादा K की वैल्यू होगी, अगर आप ज़्यादा प्रेशर भी लगा देते हैं तो डेल्टा की वैल्यू कम, मतलब सेटलमेंट कम होगी, है ना। अब देखिए आप किसको बोलोगे कि ज़्यादा स्ट्रेंथ है, कौन सी सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, किसमें बोलोगे आप? मान लीजिए मैंने एक सॉइल का स्पेसिमेन लिया, अब कुछ चीज़ें कांस्टेंट रखते हैं, ये सॉइल का स्पेसिमेन है मेरा हाथ, ठीक है, मैंने इस पर लोड लगाना शुरू किया, मैंने इस पे लोड लगाया 10 यूनिट, 20 यूनिट, 30 यूनिट, ठीक है, दस लग, 10 यूनिट, 20 यूनिट, 30 यूनिट। अब मैंने इसमें सेटलमेंट लगा निकाली, यहाँ पर 2 एम एम आई, यहाँ पर 5 एम एम आई मान लीजिए, और यहाँ पर 6 एम एम आई, ठीक है, इस तरीके से बढ़ती गई। दूसरा सॉइल का स्पेसिमेन था, उसमें भी मैंने सेम लोड लगाया, सेम लोड को मैंने सेम रख लिया, प्रेशर मेरा सेम है। अब जो सेटलमेंट की वैल्यू आई वो 5 एम एम आई, वो 6 एम एम आई और 8 एम एम आई। तो मुझे बताओ किस, ये स्पेसिमेन 1 था और स्पेसिमेन 2 था, किसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा है? जब लोड सेम लग रहा है तो दोनों में से सेटलमेंट किसमें आपको ज़्यादा देखने को मिली? मैम सेटलमेंट सेकंड वाले में देखने को ज़्यादा मिली, तो इसका मतलब इसकी बियरिंग कैपेसिटी क्या होगी? मैम इसका मतलब इसकी बियरिंग कैपेसिटी जो है वो कम होगी, ऐसा बोल सकते हो। और पहले वाले में सेटलमेंट क्या है मैम? कम है, तो आप बोलोगे कि इसकी बियरिंग कैपेसिटी जो है वो हमारी ज़्यादा है। तो इसका मतलब अगर मैं लोड को कांस्टेंट मान लूँ तो प्रेशर इज, मतलब जो हमने यहाँ पर P बाय डेल्टा लिखा है, इस वैल्यू को कांस्टेंट मान लूँ तो जिसमें डेल्टा की वैल्यू हमारे पास कम निकल कर आएगी उसमें K की वैल्यू हमारी ज़्यादा होगी। तो लोड बियरिंग कैपेसिटी K की वैल्यू जितनी ज़्यादा है, डेल्टा की वैल्यू कम है, अगर P constant है तो उतनी ज़्यादा बियरिंग कैपेसिटी है। क्या सबको क्लियर हो गया? तो K जितना ज़्यादा होगा एट सेम लोड, अगर वहाँ पर सेटलमेंट कम मिलती है तो हम बोलेंगे उसकी बियरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होगी। समझ गए? क्योंकि K delta के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। कोई डाउट किसी को यहाँ पर? अब ये तो था कि लोड की बियरिंग कैपेसिटी हमें कैसे कैलकुलेट करनी है। जो दूसरा टेस्ट आता है वो है हमारा कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो टेस्ट, ठीक है। कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो टेस्ट में हम लोग बेसिकली सीबीआर वैल्यू निकालते हैं। अच्छा, अब जो सीबीआर वैल्यू निकालते हैं वो निकालने के लिए सीबीआर जो टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, टेस्ट से कुछ स्टैंडर्ड क्वेश्चन जो है मुझसे वो पूछे जाते हैं। अब स्टैंडर्ड क्वेश्चन क्या पूछे जाएंगे वो देखते हैं। देखिए, जो सबसे पहली बात, सीबीआर मेथड जो है that is a empirical penetration test. Empirical penetration test, ये चीज़ आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है कहीं। अब ये सारी चीज़ें समझने से पहले एक बार यहाँ पर इस अरेंजमेंट को ध्यान से देखिएगा। इस अरेंजमेंट को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर मुझे करना क्या है, ये आपको दिख रहा है एक स्टैंडर्ड, ये सिलेंडर है नीचे एक, ठीक है, एक सिलेंडर है।
इस सिलेंडर में मैंने अपने सॉइल के स्पेसिमेन को फिल करना है। इस सिलेंडर में मैंने सॉइल के स्पेसिमेन को फिल कर दिया। अच्छा, अब फिल करने के बाद इसके ऊपर है एक प्लंजर। अब आपने क्या करना है, इस सिलेंडर में आपका सॉइल का स्पेसिमेन पूरा अच्छे से फिल है, आपने प्लंजर से उसके ऊपर क्या लगाना है मैम, लोड लगाना है। प्लंजर से आप इसके ऊपर जब लोड लगाओगे, क्या सॉइल का स्पेसिमेन यहाँ पर सेटल करेगा बताओ? क्या कुछ ना कुछ यहाँ भी सेटलमेंट नजर आएगी? बोलिए। तो सीबीआर टेस्ट में भी मैंने क्या किया, एक प्लंजर लिया। अब जो हमारा प्लेट बियरिंग टेस्ट था उसको हम साइट पे परफॉर्म कर रहे थे, उसको हम साइट पे जाके परफॉर्म कर रहे थे। जो सीबीआर टेस्ट है इसको हम लैब में भी परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब क्या बोला मैंने कि हमें यहाँ पर एक, अ, सिलेंडर लेना है, उसमें सॉइल का स्पेसिमेन फिल करना है और उसके ऊपर हमने लोड लगाना है। जब हम लोड लगाएंगे तो उसकी सेटलमेंट को चेक करने के लिए मैंने प्रूविंग रिंग, अगेन यहाँ पर सेटलमेंट भी चेक करेंगे और कितना लोड लग रहा है इसको भी चेक करेंगे, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज हमारे पास यहाँ पर मिलेंगी हमें। तो लोड जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे इनिशियली हमारी सेटलमेंट इंक्रीज होती जाएगी। तो जब मैं सीबीआर टेस्ट करूंगी, मैं धीरे धीरे सॉइल के स्पेसिमेन पर लोड लगाती जाऊंगी और अलग-अलग लोड पर सेटलमेंट की वैल्यूज मेरे पास होंगी। अब मुझे इस टेस्ट को फाइनली स्टॉप कब करना है? ऐसे तो आप लोड बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ सेटलमेंट आती जाएगी। अब कुछ पॉइंट्स जो यहाँ पर ध्यान रखने के हैं, देखिए सबसे पहले जो सिलेंडर है जिसमें आपको सॉइल का स्पेसिमेन फिल करना है, क्या कोई बता सकता है उसका डायमीटर कितना होता है? ये आपके स्टेट एग्जाम के क्वेश्चंस हैं। जो सिलेंडर है जिस मोल्ड में आपको सॉइल का स्पेसिमेन फिल करना है उसका डायमीटर होता है वन एम एम। जो स्टार लगाए हैं वो सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक सौ पचास एम एम, तो मैम एक सौ पचास एम एम है इसका डायमीटर। इसके ऊपर जिससे हम लोड लगा रहे थे वो जो पिस्टन था, जो सिलेंड्रिकल शेप का था, उसका डायमीटर कितना है मैम? फिफ्टी एम एम। इसका डायमीटर कितना है? पचास एम एम। किसका डायमीटर? जिस पिस्टन से आप इस पर लोड लगा रहे थे, जिस पिस्टन से आप सॉइल स्पेसिमेन पर लोड लगा रहे थे। क्लियर हो गया? अच्छा, जब आप लोड लगाओगे तो मैम यहाँ पर ये पिस्टन क्या करेगा? ये सेटलमेंट शो करेगा। अब सेटलमेंट शो करेगा, आपको कब तक इस टेस्ट को परफॉर्म करना है? जब तक मुझे फाइनल रिजल्ट कितना ना मिल जाए सेटलमेंट का, बारह पॉइंट पाँच एम एम, बारह पॉइंट पाँच एम एम पे स्टॉप कर देना है। अब लोड को लगाने का रेट मुझे दिया हुआ है कि किस रेट से लोड बढ़ेगा। देखिए one point two five M M पर मिनट। अब ये प्लंजर है, ये सॉइल है, प्लंजर धीरे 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 सॉइल में पेनिट्रेट होगा, तो किस रेट से होगा? One point two five M M पर मिनट। एक मिनट में कितनी पेनिट्रेशन होगी? वन पॉइंट टू फाइव एम एम की। अगर इतनी पेनिट्रेशन हो रही है तो लोड कितना लगाना पड़ रहा है वो भी हम साथ साथ नोट डाउन करते जाएंगे। तो सीबीआर में मैंने सबसे पहले क्या याद रखा?
सीबीआर टेस्ट में हमें जो मोल्ड यूज करना है डायमीटर डेढ़ सौ एम एम, जो प्लंजर होगा जिससे लोड लगाया जाएगा 50 एम एम। फाइनल अपने रिजल्ट को स्टॉप कब करना है, जब लास्ट वैल्यू 12.5 एम एम मिल जाए। किस रेट से लोड लगाएंगे, 1.25 एम एम पर मिनट के रेट से लोड लगाएंगे। ठीक है, ये बातें क्लियर हो गई। इसके बाद अब, अब आपने क्या किया, आपने यहाँ पर लोड वर्सेस सेटलमेंट कर्व भी बना सकते हैं। अगर आपको, अ, शो करूँ मैं तो मैम आपने लोड भी यहाँ पर मेजर किया और आपको यहाँ पर अलग-अलग सेटलमेंट भी देखने को मिली। ठीक है, तो आप जब लोड वर्सेस सेटलमेंट कर्व बनाओगे तो जनरली मुझे वो ऐसा देखने को मिलना चाहिए कि जैसे जैसे आप लोड बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे आपका जो सेटलमेंट है वो हमारा इंक्रीज होता जा रहा है। और कब तक वैल्यू है हमारे पास 12.5 एम एम तक। अब मेरा काम है सीबीआर वैल्यू निकालना। सीबीआर वैल्यू किन दो पेनिट्रेशन पर निकाली जाती है, कोई बता सकता है? सीबीआर वैल्यू किन्हीं दो पेनिट्रेशन पर निकाली जाएगी। मतलब देखो मैम लोड लगा तो पेनिट्रेशन हुई, पेनिट्रेशन हुई इसका मतलब सॉइल का स्पेसिमेन में थोड़ा सा सेटलमेंट आया। किन्हीं दो स्टैंडर्ड सेटलमेंट पर हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, सीबीआर निकालते हैं। क्या निकालेंगे सीबीआर, तो बताइए। अब किसी पर्टिकुलर टाइम के बाद कॉन्सेप्ट ऑफ फिजिक्स हमारा प्लंजर जो है मोल्ड को नीचे से टच कर जाएगा तो टेस्ट का रिजल्ट वैसे ही आना बंद हो जाएगा, <coughs> है ना। तो 2.5 और 5, वेरी गुड। तो हमें क्या करना है, सेटलमेंट जब 2.5 एम एम है और 5.0 एम एम है, जब जब हमारी पेनिट्रेशन 2.5 एम एम या 5 एम एम पेनिट्रेशन हुई तो उस टाइम पर कितना लोड लगा था वो वाला पी और 5 एम एम वाला लोड हमने इस कर्व से निकाल लिया, इस कर्व से निकाल लिया। ठीक है, अभी भी सीबीआर वैल्यू नहीं मिली है। सीबीआर वैल्यू को कैसे डिफाइन किया जाता है, तो सीबीआर एट 2.5 या at 5 M M penetration is equals to जितना भी लोड कैरी किया, load carry by the soil specimen, load carry by the soil specimen at 2.5 mm penetration, at 2.5 mm penetration या 5 mm penetration। मतलब 2.5 के लिए अलग से फॉर्मूला लिखूंगी, 5 mm के लिए अलग से, ठीक है, दो वैल्यूज निकलेंगी। अब डिवाइडेड बाय, डिवाइड किससे करेंगे, मैंने क्या किया, मैंने सॉइल स्पेसिमेन पे टेस्ट किया, लोड लगाया, लोड वर्सेस सेटलमेंट कर्व बना, 2.5 mm पे कितना लोड था, 5 mm पे कितना लोड था, वो दोनों निकाल लिया। डिनोमिनेटर में किसको लिखेंगे, अब हमारे पास कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट है। हमने क्या किया है, सेम इसी टेस्ट को एग्रीगेट्स पर परफॉर्म किया है। पहले स्टैंडर्ड कुछ एग्रीगेट्स है, हमने उनको पहले कभी ऑब्जर्व किया है, और जब स्टैंडर्ड एग्रीगेट पर मैंने सेम टेस्ट परफॉर्म किया था तो ये पाया कि 2.5 mm पेनिट्रेशन जब उसमें हुई तो वो कितना लोड कैरी करते हैं, 1370 kg।
अब ये स्टैंडर्ड वैल्यूज है, ये मुझे याद रखनी है। तो डिनोमिनेटर में क्या आएगा, ये था load carry by the soil specimen इतना इतना पेनिट्रेशन पर, और load carry by standard aggregate, क्या बोलेंगे, load carry by standard aggregate, load carried by the standard aggregate, standard aggregates ने कितना लोड कैरी किया एट 2.5 mm पेनिट्रेशन और 5 mm पेनिट्रेशन, मल्टीप्लाई 100 कर दो तो आपको यहाँ पर परसेंटेज में सीबीआर मिल जाएगा। तो मैम इसका मतलब अगर मुझे लिखना है सीबीआर 2.5 mm तो किसके बराबर होगा, कितना लोड 2.5 mm पेनिट्रेशन पर सॉइल स्पेसिमेन का था, स्टैंडर्ड एग्रीगेट ने कितना लोड कैरी किया था वो याद रखना है, 1370 केजी होता है, मल्टीप्लाई 100, और CBR at 5.0 mm penetration is, जो 5.0 mm पेनिट्रेशन पर सॉइल ने लोड कैरी किया था, और एग्रीगेट्स कितना लोड कैरी करते हैं, वेरी गुड सही बता रहे हो, 2055 केजी। तो अगली वैल्यू जो मुझे एग्जाम के लिए याद रखनी है वो ये वाले दो स्टैंडर्ड लोड है। अब मैम सीबीआर की तो यहाँ से आपने दो वैल्यूज बताई, एक बताई 2.5 mm पर सीबीआर निकलेगा और दूसरा 5 mm पेनिट्रेशन पर सीबीआर निकलेगा। इन दोनों में से कौन सी वैल्यू को मैं अपना फाइनल रिजल्ट मानूंगी, बता सकते हो? इन दोनों में से कौन सी वैल्यू को मैं फाइनल रिजल्ट मानूंगी, बताइए जरा। अब दो वैल्यूज निकली है मैम, यहाँ से एक परसेंटेज निकल गया एक्स वन परसेंट और यहाँ से एक रिजल्ट मिल गया एक्स टू परसेंट। तो मैं अपना स्टैंडर्ड रिजल्ट इन दोनों में से किसको मानकर चलूंगी, तो ये चीज सेम यहाँ लिखिए, याद रखिएगा एग्जाम के लिए, ठीक है। तो जब मेरे को एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इन दोनों में से जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, maximum value of two, CBR at 2.5 mm और सीबीआर एट 5 mm, इन दोनों का मैक्सिमम वैल्यू मेरा फाइनल रिजल्ट होगा। जनरली होता क्या है, मैक्सिमम टाइम 90% केसेस में जब मैं सीबीआर टेस्ट परफॉर्म करूंगी तो 2.5 mm पर जो वैल्यू मिलेगी वो 5 mm पेनिट्रेशन से ज़्यादा मिलती है। अगर आपने कॉलेज में टेस्ट परफॉर्म किया होगा सीबीआर टेस्ट तो आपको भी यही रिजल्ट मिला होगा। जनरली ये मिलता है हमें देखने को। अगर बाई चांस इसका ऑपोजिट केस देखने को मिले कि CBR 5.0 mm is greater than CBR 2.5 mm, तो हम क्या करते हैं, हम उस केस में प्रैक्टिकल बात करूं तो टेस्ट को रिपीट करते हैं, टेस्ट को रिपीट करते हैं और चेक करते हैं कि टेस्ट को कि अभी भी फिर से सेम रिजल्ट आ रहा है। अगर फिर से सेम रिजल्ट आ रहा है तो 5 mm को अपना स्टैंडर्ड रिजल्ट मान लेते हैं। अब मेरे से स्टेट एग्जाम में तो पूछेगा नहीं कि रिजल्ट करना है या नहीं, मतलब रिजल्ट फिर से फाइंड आउट करना है। मेरे को एक वैल्यू निकालने को बोला है कि सीबीआर की एक वैल्यू बता दो कितनी होगी।
तो हम क्या देख रहे हैं कि दोनों की मैक्सिमम वैल्यू ली जाएगी। इस केस में फाइव ज़्यादा थी तो फाइव को मैंने रिजल्ट माना, इसमें टू पॉइंट फाइव ज़्यादा थी इसको रिजल्ट माना। तो इन दोनों की जो फाइनल वैल्यू होगी वो क्या होगी, इन दोनों की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो हमारी सीबीआर कंसीडर करनी है। तो सीबीआर का एक न्यूमेरिकल भी मैं लेकर आई हूँ आज की क्लास में, तो अगर न्यूमेरिकल आता है कैसे सॉल्व करना है वो हम यहाँ पर सीखेंगे। रिपीट क्या करना है वो तो बताओ, रिपीट क्या करना है? मैंने कहा कि सी, अच्छा रिपीट आप शायद ये लिख रहे होंगे कि टेस्ट रिपीट करना पड़ता है, है ना। एक तो आप एक शब्द लिखते हो ना, उससे समझना भी मुश्किल हो जाता है कई बार कि आप बोलना क्या चाह रहे हो, पूछ रहे हो या बता रहे हो। चलिए अब आगे चलते हैं। तो हमने ये जो दो टेस्ट पढ़े, एक सीबीआर देखा, एक प्लेट लोड टेस्ट देखा या प्लेट बियरिंग टेस्ट देखा, ये सॉइल के ऊपर परफॉर्म किए जाएंगे और यहाँ से हम सीबीआर भी निकाल लेंगे और मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन के भी निकाल लेंगे। ठीक है, अभी पूरा टेस्ट पढ़ाया और बोल रहे हैं टेस्ट रिपीट करो, है ना, मजाक लग रहा है आपको ये क्लास, है ना। चलिए तो अब आगे बात करते हैं एग्रीगेट्स पर कौन कौन से टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं। इतना आराम से समझा रही हूँ, पूरा प्रोसीजर बता रही हूँ और फिर बोलते हो कि मैम पूरा फिर से रिपीट कर दो। आराम से बैठे हुए हो अपना, और यहाँ पर जो पढ़ा रहा है वो एक बार पूरा सब पढ़ा चुका है, पंद्रह बीस मिनट लेके फिर से इनको रिपीट करके समझाएंगे हम टेस्ट का प्रोसीजर। अच्छा देखो, अब अब बात करेंगे हम कि एग्रीगेट्स जो होंगे उनकी कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ रिक्वायर है और जो प्रॉपर्टीज़ रिक्वायर है उसके लिए कौन सा टेस्ट जो है वो परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, अब देखिए, अब सबसे पहले जो मुझे सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी रिक्वायर है वो है एग्रीगेट की स्ट्रेंथ। सबसे पहले जो प्रॉपर्टी रिक्वायर है वो है एग्रीगेट की स्ट्रेंथ। तो स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन किया जाता है एग्रीगेट की? स्ट्रेंथ को डिफाइन किया जाता है रेजिस्टेंस अगेंस्ट, स्ट्रेंथ को डिफाइन किया जाता है रेजिस्टेंस अगेंस्ट ग्रेजुअल लोडिंग। ये कैसे डिफाइन हुआ है ये पेपर में पूछा जाता है, ये पेपर में पूछा जाता है। ठीक है, अब ग्रेजुअल लोडिंग का मतलब क्या है? अगर मुझे डिफाइन करना है कि एग्रीगेट की मुझे एक प्रॉपर्टी चाहिए वो है कि एग्रीगेट की स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए। तो स्ट्रेंथ का मतलब होगा कि अगर ये एग्रीगेट्स हैं, एग्रीगेट्स पर मैं ग्रेजुअल, ग्रेजुअल का मतलब क्या होगा, धीरे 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 लोड बढ़ाऊं। ग्रेजुअल का मतलब है अगर मैं धीरे धीरे एग्रीगेट के सैंपल पर लोड लगाऊं तो उस लोड को बढ़ाने की वजह से कितने एग्रीगेट्स हैं जिन्होंने उस लोड को रेजिस्ट किया, उस लोड की लगने की वजह से वो टूटे नहीं, उनका कोई भी मटेरियल लॉस नहीं हुआ, इसका मतलब वो एग्रीगेट्स की स्ट्रेंथ हम अच्छी मानेंगे। जो एग्रीगेट्स टूट जाएंगे, कौन सा लोड लगाने की वजह से? ग्रेजुअल, जिसको हम धीरे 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 बढ़ा रहे हैं, तो हम उसको बोलेंगे कि उनकी स्ट्रेंथ कम है। ठीक है, ये थोड़ा सा हमने इनको बता दिया, मतलब स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है। तो strength is resistance against gradual loading. वहीं पर अगर मुझे डिफाइन करना है टफनेस, यहीं पर अगर मुझे डिफाइन करना है टफनेस, इसे कैसे डिफाइन करते हैं कोई बता सकता है? जैसे फर्स्ट केस में रेजिस्टेंस अगेंस्ट ग्रेजुअल लोडिंग आया, अब मुझे बताओ अगर मुझे टफनेस को डिफाइन करना होगा तो ये कैसे डिफाइन करेंगे? टफनेस कैसे डिफाइन करेंगे? तो ये वाली टर्म क्या आ जाएगी? Resistance against, resistance against sudden, या फिर इसको लिख सकते हैं इम्पैक्ट, सडन या फिर impact loading, resistance against sudden या फिर इम्पैक्ट लोडिंग। अगर मैं सडनली लोड लगाती हूँ एग्रीगेट्स के ऊपर, अब पहले क्या कर रहे थे मैम आप धीरे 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 लोड इंक्रीज कर रहे हो, उसकी वजह से कोई लॉस तो नहीं हुआ, वो चेक कर रहे हो। अब आपने क्या किया, अचानक अपने एग्रीगेट्स पे चौदह केजी का लोड लगा दिया, अचानक, पहले जीरो था और अगले ही इंस्टेंट पर चौदह केजी का लोड लगा दिया, तो इसको क्या बोलेंगे कि मैम ये वाला सडन लोड है। अगर ये लोड लगाने की, ये इस लोड को एग्रीगेट ने रेजिस्ट कर लिया तो हम बोलेंगे उनको कि एग्रीगेट्स टफ हैं। ठीक है, तीसरी प्रॉपर्टी आएगी हार्डनेस, तीसरी प्रॉपर्टी आएगी हार्डनेस। हार्डनेस कैसे डिफाइन करते हैं? हार्डनेस को कैसे डिफाइन करते हैं? Hardness is resistance of aggregates against, against wear and tear, against wear and tear. कि एग्रीगेट्स जब मान लीजिए गाड़ी चल रही है रोड के ऊपर और नीचे आपने एग्रीगेट्स की लेयर बिछाई हुई है, एग्रीगेट्स एक दूसरे से टकराकर या किसी साथ में हार्ड कोई मटेरियल है उसके साथ टकराकर उनका कितना मटेरियल में लॉस हो रहा है। जब एक दूसरे से उनका रबिंग एक्शन होगा, एक पत्थर दूसरे पत्थर से टकराएगा या हम बोल सकते हैं रब करेगा, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे कि कितना लॉस हो रहा है मटेरियल में। अगर लॉस नहीं हो रहा है, एग्रीगेट रेजिस्ट कर पा रहे हैं इस चीज़ को, तो वो हार्ड एग्रीगेट होंगे, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो उनकी हार्डनेस कम होगी। तो resistance against wear and tear. ठीक है, अच्छा अगर हम साउंडनेस को डिफाइन करें तो साउंडनेस को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? अगर मुझे बताना है कि कौन से एग्रीगेट साउंड है कौन से नहीं, तो हम साउंड एग्री साउंडनेस कैसे डिफाइन करेंगे? रेजिस्टेंस अगेंस्ट वेदरिंग एक्शन, इसको क्या बोलेंगे? Resistance against, resistance against weathering action. Resistance against weathering action का मतलब क्या हुआ वेदरिंग एक्शन का मतलब हुआ कि मैम जब आप एग्रीगेट्स को यूज़ करोगे, कहीं ना कहीं अप्लाई करोगे इनको साइट पर, तो कभी हो सकता है कि उस जगह पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो, कभी हो सकता है जहां आप इनको यूज़ कर रहे हो वहाँ टेम्परेचर बहुत कम हो जाए। तो ये वेरिएशन आपको साइट पर देखने को मिलती है। तो उस टेम्परेचर वेरिएशन के अगेंस्ट हमारा एग्रीगेट्स अगर रेजिस्टेंस दिखाएगा तो हम बोलेंगे एग्रीगेट साउंड है, या फिर उसको बोलेंगे वो ड्यूरेबल है। ठीक है, वॉल्यूम की बात नहीं होगी यहाँ पर, यहाँ पर हम बात करेंगे वो ड्यूरेबल है। तो साउंडनेस का मतलब सीधा किससे हो जाएगा, ड्यूरेबल से हो जाएगा, ड्यूरेबिलिटी से हो जाएगा। ये सारी क्या थी, कुछ प्रॉपर्टीज थी एग्रीगेट की, जहां से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसे ही चार इस तरफ आपको प्रॉपर्टी दी होंगी और राइट साइड में आपको लिखा होगा कि उस प्रॉपर्टी को डिफाइन करके मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन। तो ये आपका एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है जो यहाँ लिखा। अब मैं एक एक करके आपको टेस्ट बताऊंगी और इसके अलावा और भी कुछ टेस्ट बताऊंगी। तो अब मैं यहाँ पर जो आपको टेस्ट बताऊंगी कि स्ट्रेंथ के लिए कौन सा किया जाता है, टफनेस के लिए, हार्डनेस के लिए, उसको एक एक करके देखते हैं। तो वहां पर एब्रेशन और एट्रीशन जो आप बोल रहे हो वो टेस्ट वहां पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं एग्रीगेट की स्ट्रेंथ को चेक करना। एग्रीगेट की स्ट्रेंथ क्या होती है? रेजिस्टेंस अगेंस्ट ग्रेजुअल लोडिंग। अगर मैं एग्रीगेट्स पर धीरे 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 लोड इंक्रीज करती जाऊं तो उसके अगेंस्ट वो कितना रेजिस्टेंस शो कर रहा है। तो ध्यान रखना है कि मैम अगर हमने एग्रीगेट की स्ट्रेंथ चेक करनी है तो स्ट्रेंथ चेक करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? <coughs> स्ट्रेंथ चेक करने के लिए क्रशिंग वैल्यू निकाली जाती है, या इसको बोलते हैं एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू टेस्ट, या एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू हम यहाँ पर निकालेंगे। अच्छा, अब एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू निकालने के लिए हमें इस टेस्ट में क्या करना पड़ेगा? एग्रीगेट्स पर ग्रेजुअली लोड इंक्रीज करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, हम हम वो एग्रीगेट का सैंपल लेते हैं जो 12.5 mm सीव से पास कर जाए, 12.5 mm सीव से पास कर जाए और 10 mm की सीव पर रिटेन कर जाए। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब मैंने एक सीव यहाँ पर कंसीडर की जिसका साइज है 12.5 mm, तो मैंने एग्रीगेट का सैंपल इससे पास करवाया। जो 12.5 mm की सीव से छोटे साइज के पार्टिकल्स थे वो इस सीव से पास कर जाएंगे और जो 10 mm की सीव से बड़े साइज के पार्टिकल हैं वो यहाँ रुक जाएंगे। तो आपने ये वाले एग्रीगेट का सैंपल लिया और इस सैंपल के वेट को आपने नोट डाउन कर लिया कि भाई ये डब्ल्यू वन के जी था। अब आप इस डब्ल्यू वन के जी वाले सैंपल को फिल कर दोगे स्टैंडर्ड मोल्ड में, और उसमें फिल करने के बाद जो याद रखनी है चीज़ें मैं वही बता रही हूँ। तो पहली चीज़ 12.5 mm का सैंपल जो लिया आपने 12.5 mm से जो पास कर रहा है और जो 10 mm की सीव पर रिटेन कर रहा है। अब दूसरा, ये सारे ही एग्जाम के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब मैंने क्या कहा, total load applied is 40 ton.
ग्रेजुअली लोड इंक्रीज करना है। तो मैंने अपने एग्रीगेट के सैंपल पर अचानक से कोई लोड नहीं लगाया, हमने लोड लगाया फोर टन पर मिनट के रेट से, मतलब एक मिनट में चार टन लोड लगाया जा रहा है। ठीक है, तो दो मिनट में कितना हो जाएगा मैम? आठ टन हो जाएगा। तो वैसे ही तीन मिनट में कितना हो जाएगा, ऐड करते जाओ। ऐसे करते करते आपको जब तक फाइनल चालीस टन ना हो जाए आपको लोड लगाते रहना है। और इस तरीके से पूरा कितना टाइम लगेगा इस टेस्ट को परफॉर्म करने में? मैम दस मिनट लगेंगे। आप इस पर धीरे धीरे लोड इंक्रीज करते जाइए। तो ये दोनों को दोनों याद रखने हैं। चालीस टन का लोड लगाया जाता है और फोर टन पर मिनट के रेट से लगाया जाता है। अब जब आपने इस पर इतना लोड लगाया तो कुछ एग्रीगेट्स जो होंगे वो टूट गए होंगे बिकॉज ऑफ दिस लोडिंग. इस लोड को वो रेजिस्ट नहीं कर पाए। कौन से एग्रीगेट रेजिस्ट नहीं कर पाए? अब मैं उनको चेक करने के लिए स्टैंडर्ड क्या करती हूँ, 2.36 mm की सीव लेती हूँ। अब मैंने ली 2.36 mm की सीव और जब टेस्ट परफॉर्म कर लिया था उसके बाद ये सैंपल को इस सीव से पास करवाया। जो एग्रीगेट इस 2.36 mm सीव से छोटे साइज के थे वो 2.36 mm सीव से पास कर जाएंगे। जो 2.36 से छोटे हैं वो यहाँ से पास कर गए। तो मैंने इनका वेट नोट डाउन कर लिया, वो मेरे पास निकल कर आया W2 K G। इनिशियली सैंपल कितना लिया था, W1 K G। Test perform करने के बाद जो प-, जो 2.36 से पास कर गए उनका वेट कितना है, W2 K G। तो अब मुझे निकालना क्या है, एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, कितने एग्रीगेट्स टूटे या कितने एग्रीगेट्स इस सीव से पास कर गए हैं, W2। कितने एग्रीगेट्स इनिशियल लिए थे, W1 मल्टीप्लाई बाय 100। तो यहाँ से जो मुझे रिजल्ट मिलता है एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू का, वो रिजल्ट मिलता है मुझे परसेंटेज में, और ये मेरे से एग्जाम में पूछा जाता है। एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी क्या एग्रीगेट्स की स्ट्रेंथ उतनी ही ज़्यादा होगी? मतलब अगर मैं आपसे पूछूं aggregate crushing value is directly proportional to strength of aggregate या inversely proportional to strength of aggregate, क्या आंसर करोगे बताओ? Aggregate crushing value is directly proportional और इनवर्सली प्रोपोर्शनल, क्या आंसर होगा आपका? तो आप कह रहे हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल। क्यों? देखिए एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू उतनी ही ज्यादा आएगी जितना ज्यादा W2 आया, और W2 जो डायरेक्टली बता रहे हैं ध्यान से देखना, W2 क्या डिनोट कर रहा था मैम? जो एग्रीगेट इस टेस्ट से जब टेस्ट पे हमने लोड लगाया, एग्रीगेट पे लोड लगाया, उसके बाद जो टूट गए हैं, जो ब्रेक हो गए हैं और जो इस सीव से पास कर गए हैं, तो मैम ये डब्ल्यू टू की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी ना उतनी ही एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू ज़्यादा आएगी। तो डब्ल्यू टू ज़्यादा आना मतलब ये वैल्यू ज़्यादा आना, तो जितने एग्रीगेट्स पास कर जाए 2.36 एम एम सीव से उतनी स्ट्रेंथ कम है। तो प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अभी भी डायरेक्टली बता रहे हो तो क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है, एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू। अगली चीज जो आपसे पूछी जा सकती है, एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू देखो अगर कम है, अब बोला है अगर 10% से कम है तो वो क्या डिनोट कर रहा है कि एग्रीगेट्स आर एक्सेप्शनली स्ट्रॉन्ग, क्योंकि वो कम है तो वो स्ट्रॉन्ग बताएंगे। अगर एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू 35% से ज़्यादा है तो वो रिप्रेजेंट कर रही है वीक एग्रीगेट। तो aggregate crushing value is inversely proportional to the strength of aggregate. कोई डाउट किसी को, इनवर्सली डायरेक्टली का कोई डाउट? तो आपको इस टेस्ट में क्या क्या याद रखना था मैम? इस टेस्ट में सिर्फ ये याद रखना है कि लोड लगाया जाता है 4 टन पर मिनट के रेट से, टोटल 40 टन का लोड लगाया जाएगा, 10 मिनट का आपका टेस्ट होगा और फाइनली आपको 2.36 एम एम सीव से सैंपल को पास करना है और सैंपल वो लेना है जो 12.5 एम एम सीव से पास कर जाए और 10 एम एम सीव से रिटेन कर जाए। जब आप अपने शॉर्ट नोट्स बनाओगे तो आपने इस तरीके से लिखना है, कोई डायग्राम नहीं बनाना, कोई ज़रूरत नहीं है, आपको पता है कि कैसे कैसे टेस्ट होगा और डायग्राम बनाने की ज़रूरत भी नहीं है। तो जब आप शॉर्ट नोट्स लिखोगे तो वहाँ बस आपको ये लिखना है, जब भी कोई टेस्ट के बारे में लिखो उसके बारे में जो डाटा आपको पता होना चाहिए उतना लिखोगे तभी तो वो शॉर्ट नोट्स बन पाएंगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, जो अगला टेस्ट है, है ना, अब अगला जो टेस्ट है that is aggregate impact test. अब इम्पैक्ट क्या अभी पढ़ा था हमने कि एग्रीगेट की एक प्रॉपर्टी होती है कि resistance against, resistance against sudden loading. ये दो लाइन में, दो लाइन में समझ आया, ऐसे लिख रहे हो क्या? अच्छा देखिए, अब मैंने बोला रेजिस्टेंस अगेंस्ट इम्पैक्ट लोडिंग या सडन लोडिंग, उसको क्या बोलते हैं, टफनेस बोलते हैं। तो टफनेस का इम्पैक्ट से वैसे ही रिलेशन नजर आ रहा है। तो अगर मुझे चेक करना है कि एग्रीगेट की प्रॉपर्टी टफनेस कैसी है, aggregate resistance against sudden loading दिखा रहे हैं या नहीं, उसके लिए कौन सा टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, इम्पैक्ट लोड टेस्ट। उसके लिए कौन सा टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, इम्पैक्ट टेस्ट, जो यहाँ पर हमने मेंशन किया है। तो इस केस में क्या होगा, इसमें तो आपको सडन लोड लगाना होगा, सॉरी इसमें आपको सडन लोड लगाना होगा। पिछले केस में क्या कर रहे थे, हर एक मिनट में चार चार टन का लोड इंक्रीज कर रहे थे। अब इसमें जो याद रखनी है बातें उनके बारे में ध्यान देते हैं। यहाँ से जो फाइनली रिजल्ट मिलेगा वो रिजल्ट मिलेगा एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू की फॉर्म में, जैसे पहले मिल रहा था एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू की फॉर्म में, ठीक है।
अब ध्यान से देखो, अब यहाँ पर बोला कि इसका प्रोसीजर देखिए क्या है। सबसे पहले तो मुझे वही सैंपल लेना है जो 12.5 mm सीव से पास कर जाएगा और 10 mm सीव पर रिटेन कर जाएगा। अब इसने बोला कि जब आप इस सैंपल को फिल करोगे मोल्ड में तो आप एक काम करिए, इसकी तीन लेयर्स में इसको फिल करिए। पहले एक लेयर आपने एग्रीगेट्स की भरी और फिर उसको टेम्पिंग रोड से कॉम्पैक्ट किया। कॉम्पैक्ट कॉम्पैक्शन का सिर्फ इतना फ़ायदा है कि ये इस तरीके से प्रॉपरली बॉन्ड हो जाए कि इनके बीच में एयर वॉइड्स कम से कम रहें, ठीक है। तो आपने इसको कॉम्पैक्ट किया, एक लेयर डाली, फिर आपने दूसरी लेयर डाली ताकि प्रॉपरली अपनी अच्छी पैकिंग वाली कंडीशन में आ जाए। फिर दूसरी लेयर के बाद तीसरी लेयर डाली और एग्रीगेट प्रॉपरली पैक्ड हमने इसमें डाल दिए जितना हम कॉम्पैक्ट कर सकते थे। अब मुझे इस पर लोड लगाना है। अब लोड लगाने के लिए जो हैमर यूज होता है, ये ना बहुत सारे स्टेट के AE और JE में क्वेश्चन आया हुआ है, ये पूरी लाइन आपको देखने को मिल जाएगी। अपने आप जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे देखना, स्टेट AE JE में बड़ी बारी पूरी लाइन पूछी गई है। तो जब आप इम्पैक्ट टेस्ट परफॉर्म करते हो, जो हैमर यूज करोगे, मतलब जिससे आप इस पर लोड लगाओगे, उसका वेट कितना होता है मैम? 14 केजी का उसका वेट होता है, ठीक है। दूसरी चीज, हाइट ऑफ फ्री फॉल का मतलब इस सैंपल के ऊपर जब मैं फ्रीली फॉल करवाऊंगी इस हैमर को, तो वो कितनी हाइट से करवाऊंगी? 38 सेंटीमीटर की हाइट से। अब देखो, एग्रीगेट का सैंपल इसमें फिल कर दिया था, अब मैंने लोड जो लगाना है वो धीरे धीरे इंक्रीज नहीं करना है, मैंने सडनली इस हैमर को 38 सेंटीमीटर की हाइट से नीचे फेंक दिया एग्रीगेट्स के ऊपर, तो अचानक लोड लगा। ऐसा ही आपने कितनी बार इसको फ्री फॉल करवाना है मैम? 15 बार इसको फ्री फॉल करवाना है। और 15 बार फ्री फॉल करवाने के बाद कुछ एग्रीगेट्स टूट गया होगा। अब फिर से मुझे क्या करना है, आफ्टर दिस टेस्ट, जब हम इस टेस्ट को परफॉर्म कर लेंगे, 14 केजी का हैमर हमने यूज़ किया, फ्रीली फॉल करवाया 38 सेंटीमीटर की हाइट से और 15 बार। फिर से मैंने कौन सी सीव यूज़ करी, अब सीव साइज याद हो जाएगा आपको दोनों टेस्ट के लिए मैम, 2.36 mm की सीव यूज़ करी और इस सैंपल को इससे पास करवाया। कितना एग्रीगेट्स है जो इस सैंपल से पास हो गया मैम? W2 KG aggregate इस सैंपल से पास हो गया। तो अगर मुझे वैल्यू निकालनी है यहाँ पर, एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी? W2 by W1 multiply by hundred. तो मुझे याद रखना है 2.36 mm। क्लियर हो गया? 2.36 mm की सीव, ये हमारा 14 KG height of free fall. और ये ये जनरली ना जो सैंपल को जिस मोल्ड में फिल किया है उसका साइज जैसे ज़्यादातर पूछा नहीं जाता, पर मैंने रखा है कि यहाँ पर कि आपको थोड़ा याद रहे। कैसे याद रखना है, डेप्थ कम है डायमीटर ज़्यादा है, तो 50 का ट्वाइस मतलब 100 याद रख लेना। 50 उसकी डेप्थ है और डायमीटर उसका 100 mm के आसपास है, अगर पेपर में पूछा जाता है। अरे सोनू सिंह कह रहे हैं कि मेरा सिलेक्शन हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशन सोनू सिंह।
चलिए, ऐसे ही बाकी लोगों के भी सिलेक्शन होंगे, कभी मैं क्लास ले रही होंगी, कभी टेलीग्राम पर मैसेज आएगा, तो बहुत अच्छी बात है, मैं वेट करूंगी, पर आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। चलिए आगे बात करते हैं, और एग्जाम में ये क्वेश्चन बड़ी बार आपके स्टेट में पूछा गया है, एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू। अगेन मैं आपसे पूछूं अगर aggregate impact value is directly proportional और inversely proportional to the toughness of the aggregate. Aggregate impact value ma'am यहां से निकाली, किसके बराबर होगी मैम? जितना एग्रीगेट यहां से पास कर गया वो W2 आ जाएगा। इनिशियली कितना एग्रीगेट लिया था वो W1 था, मल्टीप्लाई 100 कर दो तो आपको वैल्यू मिल जाएगी एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू की। अब सब सही आंसर बता रहे हैं। तो मैम एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू जब आप निकालोगे वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा हमारा टफनेस ऑफ द एग्रीगेट्स के, ठीक है, टफनेस ऑफ द एग्रीगेट्स के। इसीलिए ये सवाल कुछ इस तरीके से पूछा जाता है, आपको एक वैल्यू दे दी जाती है और बोलते हैं कि डिफाइन करो कि वो आपका एक्सेप्शनली टफ होगा, वेरी टफ होगा, गुड फॉर पेमेंट या वीक फॉर पेमेंट, इस तरीके से सवाल आता है। तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पर क्या वैल्यू याद रखनी है, 10, 20, 30 और 35, टेन, ट्वेंटी, थर्टी और 35। और ये याद रखने में ज़्यादा मुश्किल नहीं है, 10, 20, 30 और 35 ही है, ये याद रखना है। अब देखो अगर ये 10 से कम है तो ये सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होगा, क्योंकि आपने बोला अभी कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टफनेस, तो 10 से कम है सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, 10 से 20 है तो थोड़ा सा टफ हो गया, वेरी टफ, उससे कम, और लास्ट वाला जो है वो वीक फॉर द पेमेंट हो गया, ठीक है। अगर मैं बात करूं एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू 30% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए फॉर सरफेस कोर्स और 35% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए फॉर द बेस कोर्स। अगर मैं पेमेंट की लेयर्स की बात करूं तो सबसे नीचे आती है लेयर सॉइल सबग्रेड, सबसे नीचे जो हम कल की क्लास में देखेंगे सॉइल सबग्रेड, उसके ऊपर वाली लेयर है हमारी सब बेस, उससे ऊपर वाली लेयर है हमारी बेस कोर्स और सबसे ऊपर वाली लेयर है सरफेस कोर्स। और आपको जब मैं हिस्टोरिकल डेवलपमेंट बता रही थी तो वहाँ पर मैकेडम कंस्ट्रक्शन में हमने क्या देखा था, जब मैकेडम कंस्ट्रक्शन की बात की थी तो उसने क्या पॉइंट बाकी सबसे अलग बोला था, बताना ज़रा। जब हम हिस्टोरिकल डेवलपमेंट पढ़ रहे थे तो उससे पहले मैम रोमन रोड भी आए, ट्रेसेगोइड भी आया, टेलफोर्ड भी आया, लेकिन मैकेडम ने क्या अलग बोला था सब में <coughs> कि हम उसको आज तक यूज करते हैं मैकेडम कंस्ट्रक्शन के स्टेप्स को, क्या अलग था?
थिकनेस अलग थी, थिकनेस तो बाकी लोगों ने भी अलग दी थी। बाकी जो इससे पहले आए थे उन्होंने कहा था कि लार्जर साइज के स्टोन्स को बॉटम में रखना है, ये कहा था ना। हाँ सही बोल रहे हो। अब ड्रेनेज उसने सारी लेयर्स की कंसीडर की थी, लेकिन ध्यान रखिए उसने कहा था कि आपको सबसे नीचे वाली लेयर में बड़े साइज के स्टोन्स को प्लेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब लोड नीचे की लेयर्स में ट्रांसफ़र होगा तो बड़े एरिया में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अगर बड़े एरिया में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तो उसमें स्ट्रेस कम लगेगी, ये कॉन्सेप्ट दिया था उसने। तो सबसे नीचे वाली लेयर्स में हमने सॉइल सबग्रेड डाली, sub base, base course, surface course. तो अगर मैं बोल रही हूँ यहाँ पर लोड लगेगा तो लोड जब लगेगा तो डायरेक्टली वो सरफेस कोर्स के साथ कांटेक्ट में होगा। तो अगर मैं ये दो लेयर्स यहाँ पर डिस्कस करूँ अपनी पेमेंट की, तो सरफेस कोर्स में मुझे ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का मटेरियल डालना है और बेस कोर्स में उससे थोड़ा सा कम। मैं हर एक लेयर में अच्छी क्वालिटी का मटेरियल डाल सकती हूँ, पर, पर उससे हमारा कंस्ट्रक्शन अनइकोनॉमिकल हो जाएगा, हमें पैसों का भी ध्यान रखना है। तो इसीलिए सबसे अच्छी क्वालिटी का मटेरियल टॉप में डालोगे, उससे थोड़ा कम बेस कोर्स में डाल सकते हैं। तो इसीलिए जब मैं इम्पैक्ट वैल्यू लिख रही हूँ तो सरफेस कोर्स में बोल रही हूँ कि वो तीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन इसमें मैंने उसको थोड़ा सा बढ़ा दिया। बेस कोर्स में जो क्वालिटी ऑफ मटेरियल है उसको थोड़ा सा डिग्रेड कर दिया as compare to surface course. तो यहाँ पर ये तीस होती है, या आईआरसी ने स्टैंडर्ड वैल्यू बताई है देखो, और इसके लिए ये थर्टी फाइव होती है, ये वैसे ही याद रखना पड़ेगा। क्लियर है सबको? ये कॉन्सेप्ट पता चल गया किसके लिए कम होगा और किसके लिए ज़्यादा होगा। अब बात करते हैं हमारे तीसरे टेस्ट की जो एग्रीगेट पर किया जाता है, दैट इज एबरेशन टेस्ट, जो आप थोड़ी देर पहले कह रहे थे। तो हमने अभी एग्रीगेट की एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी जिसको हमने कहा था हार्डनेस। और हार्डनेस क्या रिप्रेजेंट करता है? हार्डनेस बताता है resistance against wear and tear. दो पत्थर है, एक दूसरे के टकराने की वजह से उसके सरफेस से मटेरियल जो है वो निकल तो नहीं रहा। अगर उसके सरफेस से मटेरियल नहीं निकल रहा, वो उसको रेजिस्ट कर पा रहा है, तो मतलब एग्रीगेट जो है वो हार्ड है। तो हम हार्डनेस को डिफाइन कर रहे हैं resistance against wear and tear. So अब हम क्या बोलेंगे, it is referred in the term of parameter aggregate abrasion value. यहाँ पर जब हम आंसर निकालेंगे किस यूनिट में निकालेंगे, एग्रीगेट एब्रेशन वैल्यू। ये पेपर में पूछा जाता है कि कौन कौन से टेस्ट हैं। देखिए पीडीएफ आपको यहाँ भी मिल जाएगा और ऐप पर भी मिल जाएगा। आप टेलीग्राम सिमरन मैम पीडब्ल्यू लिख सकते हो, PW capital M capital S capital, यहाँ भी मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप है, नहीं तो पीडब्ल्यू ऐप आपके पास होगी ही। पीडब्ल्यू ऐप पर जाना है, ई JE कैटेगरी सेलेक्ट करना है और उसके बाद क्रैश कोर्स पर जाना है। और इससे पहले और भी जो सब्जेक्ट्स इवन वहाँ कवर हो गए ना, तो आपको बाकी सब्जेक्ट्स का पीडीएफ भी वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, समझ गए? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो जो एग्रीगेट एब्रेशन टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, ये परफॉर्म कर सकते हैं, ये तीनों ही एब्रेसिव वैल्यू निकालने के लिए टेस्ट है, मतलब एग्रीगेट की हार्डनेस चेक करने के लिए टेस्ट किए जाते हैं। Dowel aberration test, Dori aberration test और लॉस एंजलिस एबरेशन टेस्ट। और एक नंबर के सवाल बड़ी जगह आपने एग्जाम्स में देखे होंगे, तो ये तीनों का बस आपको नाम याद रखना है, ठीक है। अब इंडिया में इनमें से कौन सा प्रेफर किया जाता है? इंडिया में कौन सा प्रेफर किया जाता है? Los Angeles aberration test. India में प्रेफर किया जाता है लॉस एंजलिस एबरेशन टेस्ट, इसीलिए हम इसी टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। देखो अब जो लॉस एंजलिस एबरेशन टेस्ट है, इसमें आपको करना क्या होता है? आप में से कितने लोगों ने टेस्ट परफॉर्म किया है कॉलेज में? बिल्कुल, राइडर बॉय ने तो सारा डाटा ही बता दिया। <coughs> किसी ने ये टेस्ट परफॉर्म किया है तो आप अपनी लैब में क्या देखोगे, इस तरीके से एक रोटेटिंग ड्रम होता है जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस, अगर मैं इसकी हॉरिजॉन्टल एक्सिस दिखाऊं तो इसके अबाउट रोटेट कर रहा है, ये इस एक्सिस के अबाउट घूम रहा है, किस डायरेक्शन में रोटेशन दिखेंगी ऐसे, ठीक है। ये रेवोल्यूशन कुछ अब देखो मैंने किया क्या, यहाँ से ये ओपन हो जाएगा, ये वाला इसका ढक्कन की तरह बाहर निकल जाएगा। हमने कुछ एग्रीगेट्स का सैंपल लिया होगा और उस एग्रीगेट का सैंपल मान लीजिए डब्ल्यू वन के जी है, तो मैं इस एग्रीगेट के सैंपल को इसके अंदर ड्रम के अंदर डाल दूंगी। इसी के साथ साथ मैं इसमें कुछ डालती हूँ स्टील बॉल्स, और स्टील बॉल्स को एब्रेसिव चार्ज बोला जाता है, एब्रेसिव चार्ज भी बोलते हो और स्टील बॉल्स भी बोलते हो। तो मैंने क्या किया, मैं मैंने डब्ल्यू वन के जी एग्रीगेट का सैंपल डाला और उस सैंपल के साथ साथ कुछ नंबर ऑफ बॉल्स हमने यहाँ पर स्टील बॉल्स या एब्रेसिव चार्ज भी उसके साथ डाल दी। जब ये डाला दोनों को, अब इस ड्रम को रोटेशन दिया, ये ड्रम ऐसे घूमेगा और बहुत तेज आवाज भी आती है। जब ड्रम घूमेगा, कुछ नंबर ऑफ रेवोल्यूशन सेट कर दी और ये टेस्ट परफॉर्म हो जाने के बाद आपको मिलेगा क्या, अब जब ये ड्रम घूम रहा है तो वो स्टील बॉल्स एग्रीगेट्स के साथ टकरा रहे हैं, एक पत्थर दूसरे पत्थर के साथ भी टकरा रहा है और एक दूसरे के साथ टकराने की वजह से कुछ मटेरियल लॉस होगा। अब जो मटेरियल लॉस हुआ है उसको हम चेक करने के लिए फिर से एक सीव लेंगे। अब जो सीव लेते हैं उसका साइज क्या होता है, कोई बता सकता है? बाकी मैं सब बताऊंगी कि कैसे कैसे कौन कौन सी वैल्यूज याद रखनी है। इस केस में सीव का साइज अब 2.36 mm नहीं होगा, इस केस में अब सीव का साइज चेंज हो जाएगा। कितना होता है? वेरी गुड, अब सीव का साइज चेंज हो जाएगा 1.7 mm। तो अब ध्यान से देखिएगा क्या किया हमने, जो लॉस एंजलिस एबरेशन मशीन है उसका डायमीटर है 700 mm, लेंथ है उसकी 500 mm। ये वाला जो मशीन या ड्रम जिसको आप बोल रहे थे, ठीक है, इसकी लेंथ और डायमीटर की हमने बात करी है। एब्रेसिव चार्ज या जो स्टील बॉल्स होती हैं इसका डायमीटर आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है और इसका वेट भी आपसे पूछा जा सकता है। तो जनरली 48 mm के आसपास होगा।
और जो वेट है वो 390 से 445 ग्राम के बीच में वेरी करेगा। रोटेशन ऑफ मशीन तीन थर्टी टू थर्टी थ्री आरपीएम, मतलब कितना रेवोल्यूशन एक मिनट में होगा, 30 से 33 टाइम्स ये एक आपका एक मिनट में घूमेगा, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस कितने सेट करने होते हैं, 500 से 1000 रेवोल्यूशन सेट करने हैं। उसके बाद आप इस ड्रम में जो आपने सैंपल फिल किया था उस ड्रम वाले सैंपल को बाहर निकालिए, 1.7 एम एम की सीव से उसको पास करवाइए, जो एग्रीगेट उससे पास कर जाएगा उसका वेट नोट डाउन कर लीजिए, वो डब्ल्यू टू के जी है। तो हम यहाँ से क्या निकालेंगे, एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू, ए ए वी से डिनोट कर सकते हैं। तो एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू क्या बन जाएगा ma'am, W two divided by W one multiply by hundred, ठीक है। तो यहाँ से निकल कर आएगा एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू। अगेन मैं यहाँ पर क्या देख रही हूँ, जितना ज़्यादा एग्रीगेट 1.7 एम एम सीव से पास हुआ है उतनी ही ज़्यादा एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू आई है। तो इसका मतलब aggregate abrasive value is also inversely proportional to hardness of aggregates. It is also inversely proportional to hardness of aggregate. ये हार्डनेस ऑफ एग्रीगेट्स के क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो अगर मैं सरफेस कोर्स की बात करूं तो एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू 30% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू 50% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए फॉर द बेस कोर्स, ठीक है। तो 30% और 50% ये दो वैल्यूज मुझे यहाँ पर ध्यान रखनी है। क्लियर हो गया एग्रीगेट एब्रेसिव वैल्यू कैसे निकालते हैं? सभी को ये टेस्ट क्लियर है बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं। लिखते जा रहे हो ना कहीं ना कहीं, जो बहुत टाइम बाद तैयारी कर रहा है या बहुत टाइम बाद इन टेस्ट को देख रहा है, कहीं ना कहीं लिख रहे हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा थ्योरी है, बहुत सारा डाटा है जो कि याद रखना है, तो साथ साथ लिखते हैं तो अच्छे से हमें याद होती रहती है चीज़ें, है ना। चलिए अच्छी बात है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट टेस्ट है वो है हमारा साउंडनेस टेस्ट। ये टेस्ट किस लिए परफॉर्म करेंगे? साउंडनेस टेस्ट परफॉर्म करेंगे एग्रीगेट का रेजिस्टेंस अगेंस्ट वेदरिंग देखने के लिए। वेदरिंग मतलब कि अलग-अलग टेम्परेचर पर अगर हम इस एग्रीगेट्स को लेकर जाएं, अगर एग्रीगेट किसी केमिकल के कांटेक्ट में आ जाए तो उसकी वजह से कहीं ऐ-, उसकी वजह से कुछ लॉस तो नहीं दिख रहा उसके सरफेस से, किसी मटेरियल का, उसके मटेरियल का, तो वो अगर मुझे चेक करना है तो हम साउंडनेस टेस्ट करते हैं, ठीक है। अब इसको बोलेंगे कि ड्यूरेबिलिटी अगर मुझे चेक करनी है, टू परफॉर्म या टू चेक द ड्यूरेबिलिटी, या फिर सेम चीज़ resistance against weathering action of the aggregates, तो हम साउंडनेस टेस्ट परफॉर्म करते हैं। इसमें मैंने क्या किया, इन्होंने बोला देखो कोई भी साइज़ का आप एग्रीगेट ले लो, पर किस साइज़ का एग्रीगेट लिया है वो आपको पता होना चाहिए। स्पेसिफाइड साइज़ मुझे पता है, कितने नंबर ऑफ पीसीज हैं मुझे ये भी पता है। अब आप सोच रहे होंगे इसमें नंबर ऑफ पीसीज क्यों काउंट कर रहे हैं, अभी जब लास्ट में रिजल्ट निकालेंगे तो समझ में आएगा। अब देखो हमें क्या करना है। अब प्रैक्टिकली साइट पे जो कंडीशन है उसको मुझे अपने लैब में बनाना है। प्रैक्टिकली साइट पे क्या होता है, समर सीजन भी आता है, विंटर सीजन भी आता है और बारिशें ये सब चला रहता है, उसको मुझे लैब में बनाना है। कैसे बनाऊंगी? मैंने एग्रीगेट का सैंपल लिया, स्पेसिफाइड साइज का लिया, कितने नंबर ऑफ एग्रीगेट्स हैं उनको काउंट भी किया। अब अब इन एग्रीगेट्स को काउंट करने के बाद इमर्स कर दिया, मतलब इनको किसके सैंपल में डाल कर रखा। या तो हम एक केमिकल यूज करते हैं सोडियम सल्फेट, एग्जाम का क्वेश्चन है, या फिर मैग्नीशियम सल्फेट, कोई भी एक यूज कर सकते हो। तो आपने सोडियम सल्फेट के सैंपल में इसको डिप कर दिया या फिर मैग्नीशियम सल्फेट के सैंपल में डिप कर दिया। कितने टाइम के लिए डिप किया? 16 से 18 घंटे के लिए। अब 16 से 18 घंटे के लिए एग्रीगेट्स किस में है? या तो सोडियम सल्फेट में या मैग्नीशियम सल्फेट में, ठीक है। जैसे ही 18 घंटे खत्म हुए, मैंने उन एग्रीगेट्स को वहाँ उस केमिकल में जो वो डिप थे उससे बाहर निकाला और बाहर निकालने के बाद उसको ओवन ड्राई कर दिया 105 से 110 डिग्री सेल्सियस पर एट कांस्टेंट वेट फॉर 3 से 4 घंटे। तो जब वो उनके सरफेस पे भी केमिकल होगा, उन्होंने केमिकल एब्जॉर्ब भी किया होगा, और जैसे ही बाहर निकाला उसको हमने ओवन ड्राई कर दिया for 3 to 4 hours. Oven dry करने के बाद फिर से क्या किया, after completing the one cycle, अब सेम साइकिल रिपीट होती गई। ये मैंने एग्रीगेट के सैंपल लिए था, एग्रीगेट का सैंपल और नंबर मुझे पता था। मैंने इसको मान लीजिए सोडियम सल्फेट के सोडियम सल्फेट में डिप करके रखा और फिर मैंने इन एग्रीगेट्स को निकाला। इन एग्रीगेट्स को निकाल के मैंने इनको हीट कर दिया और हीट कर दिया ओवन ड्राई कितने टाइम के लिए, 3 से 4 घंटे के लिए, और ये 16 से 18 घंटे के लिए। और इनको यहाँ से निकालने के बाद फिर से सोडियम सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप किया। तो मैम एग्रीगेट लेना, इसको डिप करना, इसको ड्राई करना, ये हमारी एक साइकिल है, एक साइकिल है। ऐसे ही फिर से आपने सैंपल को 16 से 18 घंटे के लिए इसमें डाला, फिर से हीट करा, ओवन ड्राई किया, फिर बाहर निकालोगे। तो ये प्रोसेस को करते ही जाओगे। कब तक करनी है आपको ये समझ आ गया। एक साइकिल का मतलब क्या है? एक साइकिल का मतलब है एग्रीगेट को केमिकल में डिप करना, डिप करने के बाद उसको ओवन ड्राई करना, और ओवन ड्राई करने में हमारा एक साइकिल खत्म। उसके बाद फिर से उसको केमिकल में डिप करना, अब ये दूसरी साइकिल शुरू हो गई, फिर तीसरी साइकिल शुरू हो गई। ऐसा करते करते आपको टोटल 5 ऑल्टरनेट वाई वेट और ड्राई, ऐसा करते करते फाइव वेट और ड्राई साइकिल के बाद जब आप चेक करोगे तो आपको ये दो वैल्यूज सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए जो याद रखनी है। हमें टोटल नंबर ऑफ एग्रीगेट्स भी काउंट किए थे और उनका साइज भी काउंट किया था। तो जब हमने सोडियम सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप किया है एग्रीगेट को, तो after five dry and wet cycle आपका जो लॉस है सोडियम सल्फेट के सैंपल से जब एग्रीगेट निकाले तो वो उसके 12 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और मैग्नीशियम सल्फेट में वो 18 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब ये लॉस को निकाल सकते हैं कि अगर मैम आपने सारे एग्रीगेट्स 12.5 mm और 10 mm की सीव के बीच में ही लिए थे, अब 10 mm में पहले जो रिटेन कर रहा था बाद में ये 10 mm से पास होने लग गया, मतलब <coughs> कि केमिकल के अगेंस्ट उसने रेजिस्टेंस नहीं दिखाई और इतना टेम्परेचर वेरिएशन के अगेंस्ट भी नहीं दिखाई। तो आप वो पीसीस काउंट करके भी चेक कर सकते हो या सीव से भी चेक कर सकते हो कि पहले सारे एग्रीगेट 10 mm से बड़े ही थे, अब उससे पास कर रहे हैं तो लॉस हो गया होगा। तो 12 परसेंट और 18 परसेंट ये दो वैल्यूज याद रखना फॉर सोडियम और फॉर मैग्नीशियम। ठीक है, क्लियर है? अच्छा, अब आगे बात करते हैं अगला जो टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, ये फाइव मैंने इसलिए बताया क्योंकि जो आपकी एस के खन्ना वाली स्टैंडर्ड बुक है तो उसमें यही मेंशन किया गया है, तो स्टैंडर्ड बुक से रेफरेंस लेंगे तो फिर गलती नहीं होगी। ठीक है, चलिए, तो अब वहाँ से इसलिए मैंने रेफरेंस लिखा है तो फाइव लेंगे, है ना। अब देखिए, अब मैंने यहाँ पर क्या बोला, अगला जो टेस्ट परफॉर्म किया जाता है वो है हमारा शेप टेस्ट। अब शेप टेस्ट मैंने क्या करना है, एग्रीगेट्स की अलग अलग जो शेप है उसमें से देखना है कौन सी शेप जो है वो सबसे बेस्ट होगी मेरे एज अ कंस्ट्रक्शन मटेरियल अगर मैं एग्रीगेट को यूज़ करूँगी। तो ये चार शेप टेस्ट हम यहाँ पर अलग अलग शेप ऑफ एग्रीगेट्स के बारे में जानते हैं। तो एक है राउंडेड और एंगुलर एग्रीगेट और दूसरा हम पढ़ेंगे फ्लेकी और इलोंगेटेड एग्रीगेट। यहाँ से फ्लेकी और इलोंगेटेड से बड़े बार मतलब आपके स्टेट एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, तो इनकी डेफिनेशन देखेंगे सबसे पहले। तो मैं अब एग्रीगेट की शेप में सबसे पहले बात करूंगी फ्लेकी और इलोंगेटेड एग्रीगेट्स क्या होते हैं। बहुत ही आसान से इस टेस्ट को समझेंगे और जिसको जहां पॉइंट, और ध्यान से एक बार सुनना, मैं अच्छे से समझाऊंगी और आपको समझ भी आ जाएगा। सुनना आप क्या है, सबसे पहले मुझे देखना है मैं किन एग्रीगेट्स को फ्लेकी एग्रीगेट्स बोलूं। ठीक है, सबसे पहले मुझे क्या समझना है, कौन से एग्रीगेट्स मेरे फ्लेकी एग्रीगेट्स होंगे। तो स्टैंडर्ड डेफिनेशन वो बोलती है कि जिन भी एग्रीगेट का साइज, जिन भी एग्रीगेट का size is less than point six times of their mean size या मीन डायमेंशन, जिन भी एग्रीगेट का size point six times of their mean dimension से छोटा होगा वो सारे एग्रीगेट फ्लेकी एग्रीगेट होंगे। अब ध्यान से सुनना, आज अगर ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो कभी भूलोगे नहीं, इसका मतलब क्या है वो नहीं सब भूलोगे आप, ठीक है। अब देखिए, ये पहली चीज जो मुझे पढ़नी है। दूसरी बात, किस, कौन सा एपरेटस यूज किया जाता है, कैसे हम निकालते हैं कितने एग्रीगेट्स फ्लेकी हैं कितने इलोंगेटेड है, तो उसके लिए कौन से गेज का यूज किया जाता है, उसके लिए थिकनेस गेज का यूज किया जाता है। और जो आपको फोटो में दिखाई दे रहा है ये थिकनेस गेज ही है, ठीक है। अब सुनना, अब मुझे, अब मेरा जो एग्रीगेट होता है उसका मैं साइज कैसे बताऊं, वो तो इस तरीके से किसी भी रैंडम शेप का हो सकता है। तो अब अगर मैं आपसे बोलूं कोई एक एग्रीगेट है जो 20 एम एम सीव से पास हो रहे हैं और जो 16 एम एम सीव पर रिटेन हो रहे हैं, ध्यान से सुनना, जो 20 एम एम सीव से पास हो रहे हैं और 16 एम एम सीव पर रिटेन हो रहे हैं, तो मैं यहाँ पर एवरेज साइज या मीन डायमेंशन ब-, कैसे बताऊंगी, एवरेज साइज या मीन डायमेंशन बताऊंगी। 20 एम एम और 16 एम एम के बीच में उनका साइज है, तो बीस, बीस प्लस सोलह डिवाइडेड बाय टू, तो एवरेज साइज कितना आ जाएगा? बिल्कुल विश्वजीत ने सही बताया, एवरेज साइज आ जाएगा 18 एम एम। क्लियर है ये बात? एवरेज साइज को कैसे डिफाइन किया, जिस साइज रेंज के बीच में आपका एग्रीगेट है एवरेज लिया, निकाल लिया। अच्छा, ये 18 आ गया। अब मुझे बताओ 0.6 मल्टीप्लाई बाय 18 करेंगे तो कितनी वैल्यू आ रही है? 0.6 मल्टीप्लाई बाय 18 करोगे तो कित-, <coughs> कितनी वैल्यू आ रही है बताओ? 0.6 मल्टीप्लाई बाय 18 करो और बताओ कि वैल्यू कितनी निकल कर आ रही है। यहाँ से हमें देखना है फ्लेकी एग्रीगेट्स कौन से हैं। तो अब, अब मैम हुआ क्या कि आपने यहाँ पर बोला कि जिन एग्रीगेट का size 0.6 time of their mean dimension से छोटा है, तो आपने ये वैल्यू निकाली 0.6 मल्टीप्लाई बाय 18 और ये आई आपके पास 10.8 एम एम, ये आई 10.8 एम एम, है ना। तो क्या मैं यहाँ से सिंपल लैंग्वेज में ऐसा कह सकती हूँ कि जिन भी एग्रीगेट का साइज 10.8 से कम होगा वो फ्लेकी एग्रीगेट्स होंगे? बताइए, जिन एग्रीगेट का साइज 10.8 से कम होगा वो फ्लेकी होंगे, ऐसा बोलोगे? बताइए सब लोग, यस और नो? इससे छोटे में फ्लेकी होंगे। अब ध्यान से देखिएगा, मैंने यहाँ पर थिकनेस गेज की फोटो लगाई है। थिकनेस गेज में आपको क्या नजर आ रहा है? ये साइज रेंज नजर आ रही है, क्या लिखा है, 50 से 40, 40 से 25, 25 से 20, ये नजर आ रही है। तो यहाँ पर अभी मैंने कौन सा एग्रीगेट लिया, मान लीजिए हमने 20 से 16 वाला लिया, तो मान लो ये 20 से 16 वाला जो है वो ये वाला है, ठीक है।
ये वाला साइज रेंज है। अब देखो, अब आपने क्या करना है, आपको पता है जब साइज 10.8 mm से छोटा है तो वो फ्लेकी एग्रीगेट होगा। अब आपने इन एग्रीगेट्स को जो 20 से पास हो रहे थे और 16 पे रिटेन कर रहे थे, उनको यहाँ से इस वाले स्लॉट साइज से पास करवा के देखना है, इस वाले स्लॉट साइज से पास करवा के देखना है। और अभी आपने देखा कि मैम जो छोटे होंगे, जो 10.8 से छोटे होंगे वो फ्लेकी होंगे। अब ये 10.8 पता क्या है, 10.8 और कुछ नहीं है, ये स्लॉट का साइज है जो आपने निकाल लिया। ये 10.8 हमारे स्लॉट का ही साइज है जो आपने निकाल लिया। समझ में आया क्या बोला मैंने? सबसे पहले तो एवरेज साइज निकाला, 0.6 टाइम ऑफ मीन डायमेंशन का मतलब स्लॉट साइज। अब जिनका साइज 10.8 mm से छोटा है, 10.8 क्या है मैम, ये स्लॉट साइज, जिनका साइज 10.8 mm से छोटा है वो इस वाले स्लॉट से मैं उस पत्थर को पास करवाऊंगी, तो जो एग्रीगेट इस स्लॉट से आगे निकल गया तो वो फ्लेकी होगा, जो इससे पास कर जाएगा या जो इससे छोटा होगा। नहीं 10, ये कोई स्टैंडर्ड वैल्यूज नहीं बता रही मैं आपको, एक एग्जांपल देके बता रही हूँ। तो जब आप लैब में टेस्ट परफॉर्म करते हो तो आप ये साइज रेंज के एग्रीगेट्स उठाते हो, जैसे 50 से 40 साइज वाला जो एग्रीगेट होगा आप उसको इस स्लॉट से पास करवाओगे और चेक करोगे कि वो पास हो रहा है या नहीं। अगर छोटे साइज का होगा इस स्लॉट से तो पास कर जाएगा। तो याद रखना, अब मुझे नहीं लगता आपको शायद रटना पड़ेगा अगर आप बात समझ में आई है आपको। तो जो एग्रीगेट पास कर जाएगा, जो एग्रीगेट पास कर जाएगा वो फ्लेकी होगा। तो 1 मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता है कि थिकनेस गेज से जो एग्रीगेट पास होगा उसे फ्लेकी बोलोगे, या जो पास नहीं होगा उसे फ्लेकी बोलोगे। दूसरा नंबर क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि स्लॉट साइज निकालिए थिकनेस गेज का। तो ये वाली जो वैल्यू आप राइट साइड पे लिख रहे हो इसी को हम क्या बोलते हैं, स्लॉट साइज बोलते हैं। बात समझ आ गई सबको? बोलिए कमेंट सेक्शन में। <coughs> फ्लेकी एग्रीगेट्स कौन से होते हैं? तो यहाँ से मैं फ्लेकी एग्रीगेट्स निकाल सकती हूँ। डेफिनेशन मैंने यहाँ लिखी है, whose least dimension is less than 0.6 time of their mean dimension, और स्लॉट साइज हम यहाँ से निकालेंगे। अभी जो मैंने साइज कंसीडर किया था 20 mm से 16 mm के बीच में, उसके लिए स्लॉट साइज 10.8 mm निकल कर आया। अब ये चीज़ आपकी कुछ एग्जाम में पूछी गई है कि जब आप ये टेस्ट परफॉर्म करते हो तो एग्रीगेट का साइज किससे ऊपर आप इस टेस्ट को परफॉर्म करोगे। तो अगर एग्रीगेट का साइज 6.3 mm से छोटा है तो आप इस टेस्ट को परफॉर्म नहीं कर सकते। ये उसके लिए वैलिड इसलिए नहीं है क्योंकि <coughs> यहाँ पर जो सबसे छोटा स्लॉट आपको दिखाई देगा, जो सबसे छोटा स्लॉट है ये वाला, तो 6.3 से नीचे साइज वाले पार्टिकल्स को पास करवाने के लिए यहाँ जगह नहीं है, आप उसको पास नहीं करवा सकते। तो मिनिमम साइज रेंज इज 6.3 mm। समझ गए?
तो फ्लेकी एग्रीगेट्स हमें पता चल गया। दूसरे आते हैं जो एग्रीगेट्स, वो है इलोंगेटेड एग्रीगेट्स। दूसरे एग्रीगेट्स हैं हमारे इलोंगेटेड एग्रीगेट्स। अब जैसे फ्लेकी की डेफिनेशन थी वैसे ही इलोंगेटेड की है। क्या आप डेफिनेशन बता सकते हो? जिन एग्रीगेट का साइज, जिन एग्रीगेट का साइज इज ग्रेटर देन कितना times of their mean dimension, जिसने पढ़ रखा है रिप्लाई करेंगे, जिसने पढ़ रखा है वो बताएंगे कि जिन एग्रीगेट का साइज कितना times of their mean dimension से ज्यादा होगा। <coughs> पॉइंट एट नहीं, पॉइंट एट तो गलत बताया, और कोई? वन पॉइंट एट, वन पॉइंट, अगर जिन एग्रीगेट का size one point eight time of their mean dimension से ज़्यादा है, जिनका साइज इससे ज़्यादा है उसको इलोंगेटेड बोलेंगे। तो जो एग्रीगेट का size one point eight time of their mean dimension से ज़्यादा होगा वो इलोंगेटेड होगा। इलोंगेटेड में इलोंगेटेड मतलब लेंथ से रिलेटेड लग रहा है, तो आप यहाँ पर किस गेज का यूज़ करोगे? आप यहाँ पर लेंथ गेज का यूज़ करते हो इलोंगेटेड एग्रीगेट्स निकालने के लिए। ये आपको सामने लेंथ गेज नज़र आ रहा है। अब इसमें भी अलग-अलग स्लॉट हैं, ये slot number one, slot number two, three, four. किस स्लॉट से मुझे अपने एग्रीगेट्स को पास करवाना होगा वो एवरेज साइज पे डिपेंड करेगा। अब अभी हमने पिछले केस में लिया था वो एग्रीगेट जो बीस एम एम से पास कर रहे हैं सोलह एम एम पे रिटेन कर रहे हैं, तो इसका मतलब मैम उनका एवरेज साइज कितना हो गया, अठारह एम एम हो गया। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर स्लॉट साइज पूछूं, स्लॉट साइज पूछूं किस एग्रीगेट से पास करेंगे तो बताओ जरा क्या आंसर करोगे? सेम पिछले वाले केस की तरह स्लॉट साइज बताइए, स्लॉट साइज कैसे निकालोगे for the length gauge? Length gauge के लिए स्लॉट साइज कितना होगा बताओ। <coughs> अगर मैम लेंथ गेज के लिए स्लॉट साइज निकालना है तो मल्टीप्लाई आपको क्या करना पड़ेगा, वन पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यहाँ पर वैल्यू मिल जाएगी। बोलो ज़रा कितनी आ रही है, thirty two point four M M. One point eight time of their mean dimension is thirty two point four M M. तो ये वैल्यू निकल कर आ रही है, ठीक है, वन पॉइंट एट मल्टीप्लाई बाय अठारह। तो अब मैंने क्या किया, जो एग्रीगेट बीस एम एम से पास हो रहे हैं, सोलह पे रिटेन हो रहे हैं, उसको यहाँ से पास करवाया। मान लो ये वाला वो पर्टिकुलर स्लॉट था, तो स्लॉट साइज मुझे पता चल गया कितना है, स्लॉट साइज है मेरा थर्टी टू पॉइंट फोर एम एम। अब एक काम करिए, अपना एग्रीगेट लीजिए और उसको इससे पास करवाने की कोशिश कीजिए। अब हमने क्या लिखा है, जिस एग्रीगेट का size one point eight times of mean dimension से ज़्यादा होगा, मतलब जिस एग्रीगेट का साइज थर्टी टू पॉइंट फोर एम एम से ज़्यादा होगा वो एग्रीगेट्स इलोंगेटेड होंगे।
अब आंसर बताएंगे आप कि जो एग्रीगेट यहाँ लेंथ गेज से पास करेंगे वो इलोंगेटेड होंगे या जो पास नहीं करेंगे वो इलोंगेटेड होंगे। किसको बोलोगे यहाँ पर इलोंगेटेड एग्रीगेट? जो यहाँ से पास करेगा या नहीं? तो मैम हमने अभी स्लॉट साइज से ये तो निकाल लिया कि साइज आया 32.4 mm, तो जिनका साइज 32.4 mm से ज़्यादा है, जिनका साइज 32.4 mm से ज़्यादा है, तो अगर ज़्यादा होगा तो अगर ये मान लीजिए ये जो पेन है ये एग्रीगेट है जिसकी लेंथ जो है बाकी डायमेंशन से ज़्यादा है, जब मैं इसको यहाँ से पास करवाऊंगी तो पास नहीं हो पाएगा, तो उसको बोलेंगे इलोंगेटेड एग्रीगेट। तो which do not pass, paper में पूछा जाता है कि कौन से इलोंगेटेड होंगे जो पास नहीं करेंगे फ्रॉम द लेंथ गेज। समझ गए आप लोग कि दोनों डेफिनेशंस भी समझ में आ गई आप लोगों को इलोंगेटेड एग्रीगेट्स के लिए भी। और तो elongation, elongated aggregates whose greatest dimension is greater than 1.8 times of mean dimension, जिसका साइज 6.3 mm से छोटा है उसके लिए हम ये टेस्ट परफॉर्म नहीं करेंगे। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि लेंथ गेज का यूज़ किया जाता है ये फाइंड आउट करने के लिए कि कितने एग्रीगेट्स हमारे इलोंगेटेड एग्रीगेट्स हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं, ये तो फ्लेकी और इलोंगेटेड एग्रीगेट्स है, अब है राउंडेड एग्रीगेट्स और एंगुलर एग्रीगेट्स। इन दोनों के बीच डिफरेंस समझने के लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे और वही इसका फॉर्मूला है। ठीक है, अगर मैं राउंडेड एग्रीगेट्स की बात करूं, अगर मैं राउंडेड एग्रीगेट्स की बात करूं तो राउंडेड और एंगुलर एग्रीगेट्स में डिफरेंशिएट करने के लिए हम एक नंबर पढ़ते हैं जिसको बोलते हैं एंगुलरिटी नंबर। ये जो एंगुलरिटी नंबर है, यहाँ से हमें पता चलता है कि कितने एग्रीगेट्स आपके एंगुलर हैं या कितने एग्रीगेट्स हैं, अ, कितने राउंडेड हैं। अगर मैं यहाँ पर एक सैंपल लूँ, एक कंटेनर में फिल कर दूँ सारे के सारे राउंडेड एग्रीगेट्स को एक अच्छी कॉम्पैक्टेड स्टेट में, और इस तरीके से कॉम्पैक्ट किया है कि इसमें मिनिमम नंबर ऑफ वॉइड्स रहें, तो मैंने क्या किया, एक कंटेनर में सारे के सारे जितने भी, एक कंटेनर में सारे के सारे जितने भी राउंडेड एग्रीगेट्स हैं उसको अच्छे से फिल कर दिया कि मिनिमम वॉइड्स रहें। तो अगर आप एक कंटेनर में पूरे प्रॉपर राउंडेड एग्रीगेट्स, ठीक है, को फिल कर देते हो, कंचे देखे हैं ना आपने बचपन में खेला भी होगा उनसे। मान लो मैंने एक कंटेनर लिया और उस कंटेनर में सारे वो उस कंटेनर को पूरा कंचों से भर दिया और पूरा अच्छे से कॉम्पैक्ट करके जितने ज़्यादा हम उसमें फिल कर सकते हैं उतने फिल कर दिए। तो वो फिल करने के बाद ये स्टैंडर्ड जब टेस्ट परफॉर्म किया होगा और जब इसका फॉर्मूला बताया होगा, हमने ये पाया कि भाई जब इसको आप पूरा कॉम्पैक्ट करके फिल भी कर देते हो तब भी इसमें 33% वॉइड्स रह जाते हैं। चाहे आप इसको पूरा प्रॉपर कॉम्पैक्ट भी कर दो तब भी इसमें जो परसेंटेज ऑफ वॉइड्स रह जाएंगे वो कितने हैं, 33%। तो अब परसेंटेज ऑफ वॉइड्स 33% है कब, जब सारे ही एग्रीगेट्स कैसे हैं, राउंडेड हैं और अच्छे से अपनी कंपैक्टेड स्टेट में हैं, ठीक है। तो एंगुलरिटी नंबर मैं क्या नि-, कैसे निकालूंगी, ये निकालूंगी voids in excess to 33%। अभी भी कुछ लोगों को नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं, देख लेते हैं। तो voids in excess to 33% is angularity number. जैसे कि ये तो था मेरा मैम स्टैंडर्ड सैंपल जिसके लिए आपने डिफाइन किया। अब कभी ऐसा मुश्किल ही चांस है कि कंचे जितना राउंडेड एग्रीगेट सारा मुझे मिल जाए, ये तो था स्टैंडर्ड सैंपल। अब जिस टेस्ट जो जिस सैंपल पर मैं टेस्ट कर रही हूँ वो है मेरा टेस्ट सैंपल। तो टेस्ट सैंपल पर जब मैंने सारे एग्रीगेट्स को इसमें फिल किया तो मैंने जो वहां पर वॉइड्स फाइंड आउट किए वो थे मान लीजिए 35%। तो 35% 33 से कितना ज़्यादा है, तो आपने देखा मैम 35 माइनस 33 कर दो तो 35 33 से कितना ज़्यादा है, 35 33 से कितना ज़्यादा है मैम, क्या दो ज़्यादा है, कितनी वैल्यू ज़्यादा है, मतलब दो नंबर ज़्यादा है, तो नंबर देखना है। तो एंगुलरिटी नंबर की वैल्यू को बोल दिया मैंने 2, ठीक है, एंगुलरिटी नंबर की वैल्यू को बोल दिया 2। यहीं पर मैं बोलती कि मेरा टेस्ट सैंपल टू, टू था, ये 1 में 35% था। अब टेस्ट सैंपल जो 2 था उसमें मेरे पास 33% ही नंबर ऑफ वॉइड्स देखने को मिले। तो मुझे बताओ जो टेस्ट सैंपल 2 है उसमें एंगुलरिटी नंबर कितना है, टेस्ट सैंपल 2 में एंगुलरिटी नंबर कितना है, बोलिए जरा। टेस्ट सैंपल 2 में एंगुलरिटी नंबर कितना है, 0 है, इसमें एंगुलरिटी नंबर 0 है। और यहीं पर अगर टेस्ट सैंपल 3 लेती और उसमें मेरे पास वॉइड्स 43% है, वॉइड्स 43% है, तो आप बताओ 3 में जो सैंपल 3 है उसके लिए एंगुलरिटी नंबर कितना निकल कर आएगा, 3 में एंगुलरिटी नंबर कितना निकल कर आएगा, तो ma'am 43 void in excess to 33%, 43 minus 33 10 निकल कर आएगा। बात समझ आई? अब मुझे एक बात बताइए, जब एंगुलरिटी नंबर 0 है, एंगुलरिटी नंबर 0 होने पर क्या मैं बोल सकती हूँ कि maximum aggregates are rounded in shape? बोलिए जरा, मैक्सिमम एग्रीगेट्स राउंडेड शेप के हैं, ये बोल सकती हूँ, यस और नो?
तो अगर एंगुलरिटी नंबर कम होता है, जितना वो जीरो के पास होता है, वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपके मैक्सिमम एग्रीगेट्स राउंडेड हैं, जितना नंबर जीरो के पास होगा। सिंपल है, कुछ रटने की जरूरत ही नहीं है। जैसे जैसे एंगुलरिटी नंबर बढ़ा, एंगुलरिटी नंबर जीरो से दूर लेते लेते जाओ, इसका मतलब उसमें राउंडेड एग्रीगेट उतने ही कम है। इसका मतलब राउंडेड एग्रीगेट जैसे जैसे कम होते जा रहे हैं, एंगुलरिटी नंबर बढ़ता जा रहा है। तो आपसे पेपर में जो सवाल पूछा जाता है, एंगुलरिटी नंबर की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी करती है? जीरो से ग्यारह के बीच में वेरी करती है। अगर जीरो होगी तो मैक्सिमम एग्रीगेट्स, सारे ही एग्रीगेट्स राउंडेड होंगे। जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी वो रिप्रेजेंट करेगा उतने ही ज़्यादा एंगुलर एग्रीगेट्स हैं। बात समझ आ गई सबको? अब ग्यारह का मतलब मैम अगर मैं यहाँ पर माइनस करती और मेरे पास एंगुलरिटी नंबर माइनस करके पंद्रह निकल कर आ रहा होता तो मुझे ये पंद्रह वैल्यू को कैसे रिपोर्ट करना है? पंद्रह वैल्यू भी आए, ग्यारह से जब भी ऊपर आए आपको ग्यारह बताना है, जीरो से कब भी नीचे आए तो जीरो बताना है। वैल्यू जीरो से ग्यारह लाई करेगी। तो angularity number is directly proportional to angular aggregate. तो जितना ये कम उतने कम एंगुलर एग्रीगेट, जितना ये ज़्यादा उतने ही ज़्यादा एंगुलर एग्रीगेट। ठीक है, अच्छे से समझ में आया ना? Thank you Vishwajeet. मैंने, मैं तभी बोल रही हूँ कि इस कॉन्सेप्ट को जो rounded aggregate, angularity number, flaky और इलोंगेटेड, ये चारों में कंफ्यूजन रहती है, और इसलिए जब ये शुरू किया था तभी बोल दिया था कि ध्यान से सुन लेना, भूलोगे नहीं अगर इस तरीके से समझोगे। ठीक है, तो राउंडेड के लिए, बिल्कुल राउंडेड के लिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो ये एंगुलरिटी नंबर आपको क्लियर है। अब आज के लास्ट मटेरियल पे चलते हैं, बिटुमिन और टार के बारे में एक एक इंट्रोडक्शन लेते हैं, और बिटुमिन और टार में डिफरेंस देखने के बाद बिटुमिन के टेस्ट बताऊंगी और उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे, क्विज करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग अपना नेक्स्ट highway material बिटुमिन की, और उसके साथ साथ ही मैं टार का एग्जाम्पल भी आपको, टार का भी डिफरेंस आपको बता दूंगी, और इसके सारे डिफरेंस याद रखने हैं। देखो कोई चांस ही नहीं है कि आप इसमें से कोई भी भूल जाओ, ये सारे आपके एग्जाम के लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। कोई भी एक से आपको सवाल पूछा जा सकता है और बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन आए हुए हैं। <clears throat> तो सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ बिटुमिन की। तो पहला ही पॉइंट क्या लिखा हुआ है? पहला पॉइंट लिखा है कि it is manufactured by fractional distillation of petroleum. Fractional distillation of petroleum या कई बार लिखा हो सकता है fractional distillation of crude oil. तो इसका मतलब क्या होता है आपको बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगी और मुझे नहीं लगता वो कभी भूलेगा अगर अभी समझ जाओगे। टार में क्या बोला है, it is Manufactured by destructive distillation of coal और वुड। क्या मैं यहाँ पर बोल सकती हूँ कि जब बिटुमिन जहां से भी मुझे मिल रहा है, पेट्रोलियम से मिल रहा है या ऑयल से मिल रहा है, ये दोनों लिक्विड स्टेट में है, पेट्रोलियम या क्रूड ऑयल लिक्विड है। <clears throat> और अगर मैं टार की बात करूं तो कोल या फिर वुड, इसका मतलब मुझे कहीं ना कहीं ये सॉलिड से मिल रहा है, ठीक है। अब जो डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन की जाती है वो सॉलिड्स पे की जाती है और जो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की जाती है वो लिक्विड से रिलेटेड है। अब इनका एग्जाम्पल समझिए क्या होता है, ये दोनों याद रखने हैं, फ्रैक्शनल भी और डिस्ट्रक्टिव भी। जैसे अगर मैं बोलूँ, हमारे पास एक सैंपल है, पानी है प्लस एल्कोहल है, पानी और एल्कोहल का एक सैंपल है, ठीक है, सुनना ध्यान से। पानी का बॉइलिंग पॉइंट अलग होगा और एल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट अलग होगा, है कि नहीं? मैंने क्या किया, अपना एक सैंपल बनाया, उसमें पानी भी है और उसमें अल्कोहल भी है। जब हम बात कर रहे हैं अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट अलग और पानी का बॉइलिंग पॉइंट अलग है, मैंने उस सैंपल को हीट करना शुरू किया। अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, अगर कम होता है तो जब आप इस सैंपल को हीट करोगे तो पहले किसके वेपर्स बाहर आएंगे, अल्कोहल के आएंगे या पानी के आएंगे, बताइए जरा। अगर अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट कम है, <laughs> बात बात ध्यान दीजिए जो पढ़ने वाली बता रही हूँ, तो अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट कम है तो उसके वेपर्स पहले आएंगे, उसके वेपर्स पहले आउट होंगे। अगर मैं अल्कोहल के उन वेपर्स को कलेक्ट कर लेती हूँ, उनको कंडेंस करके कलेक्ट कर लेती हूँ, ठीक है, बाद में किसके वेपर्स आएंगे, पानी के आएंगे। पानी के वेपर्स को कलेक्ट किया, कंडेंस किया, उसको अलग रख लिया। क्या मैंने on the basis of boiling point इन दोनों के बीच डिफरेंस क्रिएट कर दिया, इन दोनों को अलग कर दिया? जो पहले दोनों आपस में मिक्स थे, इनको अलग किस बेसिस पे किया, इनके बॉइलिंग पॉइंट के बेसिस पे किया। तो अगर कोई पूछे आपसे कि भाई फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बताओ, उसको ये एग्जांपल बता देना। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का मतलब होता है जब हम अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंट्स को किस बेसिस पे अलग करें, उनके बॉइलिंग पॉइंट के बेसिस पे अलग करते हैं, तो उसको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बोला जाता है। बोलो, यहाँ डाउट रहता था ना हमेशा, मुझे पता है ये सेक्शन ऐसा है जहाँ पर समझ नहीं आती चीज़ें, अब नहीं भूलोगे आप। अब अगर मैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पेट्रोलियम की या क्रूड ऑयल की करती हूँ और उसको बॉईल करती हूँ, उसको हीट करती हूँ और अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंट्स को अलग करूंगी on the basis of their boiling point, तो मुझे बिटुमिन मिल जाएगा।
अगले की बात करते हैं, अगला है टार। अब टार मुझे कैसे मिलता है? बोला है डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल और वुड। अब आप जब घर पे सब्जी बनाते हैं, अब मुझे यहाँ पर हीट करना है, मुझे कोल या वुड को हीट करना है और हीट करने पर उसके जो वेपर्स एमिट होंगे उन वेपर्स को कलेक्ट करना है, वहां से मुझे टार मिलेगा। डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन का मतलब होता है in the absence of air अगर आप हीट करो, in the absence of air. अब आपने क्या करना है, सब्जी बनानी है, सब्जी बनानी है, आपने तुड़का लगाया, उसमें आलू लग रख दिए और आपने उसको कवर करके रख दिया, ऊपर से ढक्कन लगा दिया, ऊपर से ढक्कन लगा दिया, बाहर वाली एयर उसमें अंदर नहीं जा पा रही है, लेकिन गैस ऑन है, नीचे से टेम्परेचर आप उसका बढ़ा रहे हो, तो आप उसको हीट कर रहे हो इन द एब्सेंस ऑफ बाहर वाली एयर के। तो अगर हम कोल और वुड, कोल या फिर वुड का डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करें, in the absence of air उसको हीट करें, उससे जो वेपर्स एमिट होंगे उसको कलेक्ट करें, तो उसको बोला जाएगा यहाँ पर, वहाँ से हमें क्या मिलेगा, टार मिलेगा। तो सॉलिड्स जो है वहाँ से टार मिल रहा है, जो लिक्विड्स हैं वहाँ से हमें पेट्रोलियम या क्रूड ऑयल को अगर on the basis of their boiling point अलग करें तो वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन है। तो आज आपको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन और <coughs> डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन में शायद डिफरेंस क्लियर हो गया हो। अब आगे बात करते हैं, जो बिटुमिन होता है ये कार्बन डाइसल्फाइड और कार्बन टेट्राक्लोराइड में कंप्लीटली सॉल्यूबल होता है, घुल जाता है। और वहीं पर अगर मैं बात करूं टार की, तो tar is soluble in toluene, तो ये टॉलविन में कंप्लीटली सॉल्यूबल होता है। ये लेस टेम्परेचर ससेप्टिबिलिटी, बिटुमिन जो है अलग-अलग टेम्परेचर पर, अब जैसे अगर आप इसको बहुत कम टेम्परेचर या बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर इसके साथ काम करोगे तो उसके साथ ही इतनी ज़्यादा वेरिएशन नहीं दिखाएगा। और मुझे मटेरियल भी ऐसा ही चाहिए होता है जब हम कंस्ट्रक्शन करेंगे, अच्छा मटेरियल वही होगा जो टेम्परेचर कम ज़्यादा होने के साथ अपनी प्रॉपर्टीज़ को कम से कम चेंज करे। लेकिन टार जो है it is more susceptible, bitumen के कंपैरिजन में इसमें टेम्परेचर वेरिएशन ज़्यादा देखने को मिलेगा। फ्री कार्बन कंटेंट इसमें कम होता है। अब ऑब्वियस सी बात है, कोल है या फिर वुड है तो वुड ऑर्गेनिक मटेरियल है, ऑर्गेनिक मटेरियल में कार्बन होता है, तो वहां से याद रख सकते हो कि टार में कार्बन कंटेंट जो होता है वो ज़्यादा होता है। ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी आपकी SSC JE में पूछी भी गई है, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी बिटुमिन की 0.97 से 1.02 के बीच में लाया करती है, अगर नहीं दी है तो एक ले सकते हो। और टार के केस में यही वैल्यू 1.10 से 1.25 के बीच में वेरी करती है। आपको अगर नहीं गिवन है तो ये 1.20 ले सकते हो। ठीक है, <clears throat> अब आगे बात करते हैं, अब आगे बात करते हैं बिटुमिन के बारे में और उसके टेस्ट परफॉर्मेंस के बारे में। बिटुमिन को हम अलग अलग ग्रेड्स में क्लासीफाई करते हैं और अलग अलग ग्रेड्स में जो क्लासीफाई कर रहे हैं, देखो वो सबसे पहली जो ग्रेडिंग है वो है on the basis of viscosity. Bitumen को अलग अलग ग्रेड्स में बांटा उसकी विस्कोसिटी के बेसिस पे, और विस्कोसिटी आप सब लोग जानते ही है, viscosity is resistance to flow. कहाँ सेकेंड लेक्चर कहाँ नहीं मिल रहा है Ajaz Ahmed? Second lecture record आप रिकॉर्डेड देख लो ना, प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा। क्या उसके नोट्स नहीं मिले आपको? कहाँ नहीं मिल रहा है बताओ। अब बिटुमिन को अगर मुझे ग्रेडिंग देनी है on the basis of viscosity, on the basis of resistance of flow, तो हम इसको चार इंपॉर्टेंट ग्रेड्स में बांटते हैं। चार इंपॉर्टेंट ग्रेड्स क्या है? VG ten, VG twenty, VG thirty और VG forty. यहाँ से एक सवाल है जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो उसके लिए आपको एक सिंपल सा तरीका बताऊंगी, वो आपको याद रखना है। VG ten, VG क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Viscosity grading ten, viscosity grading two, अब ट्वेंटी। अब ये जो टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी है, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी है, ये न्यूमेरिकल वैल्यूज जैसे जैसे बढ़ रही है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? विस्कोसिटी भी वैसे ही बढ़ रही है बिटुमिन की। अब VG ten की विस्कोसिटी निकालने के लिए बोल देते हैं, बता दे, पूछेंगे VG ten की विस्कोसिटी कितनी है, तो कैसे निकालोगे? कैसे निकालोगे? मैं VG ten है तो आपको क्या करना है, 80 से मल्टीप्लाई कर देना है। ये बस याद रखने का तरीका बता रही हूँ। 80 से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपके पास जो वैल्यू आएगी 800 पॉइंट्स। तो जो हमारा ग्रेड VG ten होता है उसकी विस्कोसिटी कितनी होती है? 800 पॉइंट्स। अब 20 को 800 से मल्टीप्लाई किया तो ये बन जाएगा 1600 पॉइंट्स, ठीक है, ये बन जाएगा 2400 पॉइंट्स, ठीक है। और लास्ट क्या बचा? 32 पॉइंट्स, 3200 और ये <coughs> पॉइंट्स। ये सारी क्या रिप्रेजेंट कर रही है? इन अलग अलग ग्रेड्स की अलग अलग विस्कोसिटी की वैल्यू, लेकिन विस्कोसिटी की जो यूनिट्स हैं वो किस टर्म में है? वो पॉइज में डिफाइन की गई है, और वन पॉइज 0.1 न्यूटन पर सेकेंड स्क्वायर के बराबर होता है। तो अगर आपसे ये पूछा जाए तो आप यहाँ पर बता सकते हो सबसे ज़्यादा विस्कोसिटी VG forty की होगी और उसकी वैल्यू कितनी होगी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। अब देखिए, अब जब मैंने इस पर टेस्ट करना है तो सबसे पहले मैं विस्कोसिटी की ही बात कर लेती हूँ। जब मुझे बिटुमिन की विस्कोसिटी निकालनी है तो सबसे पहले विस्कोसिटी को निकालने के लिए जो आप एपरेटस यूज़ करते हो वो है एफ्लक्स विस्कोमीटर, या फिर इसी को ही बोला जाता है सेबोल्ट फ्यूरोल। ये दोनों वन वन मार्क के क्वेश्चन है, ठीक है। सेबोल्ट फ्यूरोल करना क्या होता है, इसकी एक छोटी सी फोटो है मेरे पास जिसमें मैं आपको ये दिखा सकती हूँ।
हमने क्या करना है, एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर, इससे कुछ ज़्यादा वैसे क्लियर हो नहीं रहा, सिंपल से बता देती हूँ यहाँ डायग्राम बनाकर जो चीज़ यहाँ बनाई हुई है, ठीक है। हमने एक अप, अपने बिटुमिन के सैंपल को फिल किया, इस बिटुमिन के सैंपल को फिल किया, बिटुमिन के सैंपल को फिल किया इस सैंपलर में, ठीक है। और इसमें नीचे ना एक छोटा सा होल है, उसको ओरिफिस बोल दिया, इसको छोटा सा होल है, इसको बोल दिया ओरिफिस। इसमें क्या है, बिटुमिन है, बिटुमिन है, एक कांस्टेंट टेम्परेचर मेंटेन करके रखा। नीचे क्या है, एक बीकर है। अब इस होल से जो बिटुमिन है वो इस बीकर में आएगा और इस बीकर को फिल करेगा, इस बीकर में एंटर होगा, बीकर को फिल करेगा। अब मैं आपसे पूछूं कि अगर मेरे पास बिटुमिन है जिसकी विस्कोसिटी ज़्यादा है, वो कम टाइम में जल्दी इस बीकर को फिल कर देगा या उसको ज़्यादा टाइम लगेगा? आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि अगर मैंने एक एपरेटस है, मतलब इसमें अपने बिटुमिन के सैंपल को फिल किया, एक कांस्टेंट टेम्परेचर रखा, अब इस ऑरिफिस, ऑरिफिस नीचे एक छोटा सा होल है, बिटुमिन यहाँ से नीचे गिरेगा और इसमें आना है उसने, जिसकी विस्कोसिटी ज़्यादा है उसको टाइम कितना लगेगा, उसको टाइम ज़्यादा लगेगा। जिसकी विस्कोसिटी ज़्यादा है उसको मैम ज़्यादा टाइम लगेगा इस, इस सिलेंडर को फिल करने के लिए। तो कितना टाइम लगा, अब मैं विस्कोसिटी को यहाँ पर किस यूनिट में बताऊंगी, the time required to pass measured in seconds and is used to indicate the viscosity of the bitumen. आपसे पूछा जाता है कि जब आप बिटुमिन पर विस्कोसिटी टेस्ट परफॉर्म करते हो तो रिजल्ट किस यूनिट में बताते हो। अब वहां आप विस्कोसिटी पॉइज में नहीं बताओगे या न्यूटन सेकंड मीटर स्क्वायर इसमें नहीं बताओगे। अब आपको विस्कोसिटी किस यूनिट में बतानी है मैम, टाइम की टर्म में। तो जिसके केस में टाइम ज़्यादा लगा मतलब उसकी जो विस्कोसिटी है ऑब्वियसली बात है वो ज़्यादा है, है ना। तो टाइम के साथ ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो ये पेपर में पूछा जाता है, सेकंड्स में विस्कोसिटी बताएंगे हम, ध्यान रखना इस चीज़ को। अगला जो टेस्ट है ये विस्कोसिटी में आप ध्यान रखना, जो टेम्परेचर कांस्टेंट मेंटेन किया जाता है 25 से 50 डिग्री सेल्सियस के बीच में मेंटेन करते हैं, और डायमीटर ऑफ ऑरिफिस 3 से 10 एम एम के बीच में होता है, और कितना वॉल्यूम ऑफ बिटुमिन फिल कर रहे हैं 50 से 200 मिलीलीटर का। और विस्कोसिटी अगर आपको टार की चेक करनी है तो उसके लिए हम टार विस्कोमीटर को का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये याद रख लेना, इतना टेम्परेचर मेंटेन करते हैं, ये ऑरिफिस का डायमीटर है, और वॉल्यूम ऑफ बिटुमिन 50 से 200 एम एल के बीच में रहता है। अगला जो टेस्ट परफॉर्म की हम बात करने वाले हैं वो है डक्टिलिटी टेस्ट।
डक्टिलिटी का मतलब देखो सिंपल क्या होता है कि हम बिटुमिन को कितना दूर तक स्ट्रेच कर सकते हैं या कितना उसको हम वायर्स में, पतली थिन वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं बिना उसके टूटे। तो इस फोटो से ना एक छोटी सी चीज़ तो समझ में आ रही है कि अगर आपने ये बिटुमिन का ब्लैक कलर का सैंपल आपने फिल किया है, जिसमें सैंपल को फिल किया है उसे ब्रिक्वेट बोला जाता है, जिसमें सैंपल को फिल किया है वो ब्रिक्वेट बोला जाता है। तो इनिशियली ये स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ मेरा बिटुमिन का सैंपल है। एक साइड से मैम आपने फिक्स कर दो और दूसरी साइड से आप इसको धीरे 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 उस तरफ की, उस तरफ को खींचना शुरू करो। जब आप उस तरफ को खींचना शुरू करोगे तो मेरा बिटुमिन जो है, जैसे च्युइंगम होती है ना, वो वाली चीज़ चेक कर रहे हैं, च्युइंगम को आप कितना दूर तक स्ट्रेच कर सकते हो। तो एक तरफ से फिक्स कर लिया, दूसरी तरफ से स्ट्रेच किया। अब यहाँ से यहाँ तक कितना लेंथ, किस टर्म में यूनिट बता रही हूँ, <clears throat> यहाँ से यहाँ तक कितना डिस्टेंस या फिर कितना लेंथ तक आपका बिटुमिन नहीं टूटा, कितनी लेंथ तक आप उसको स्ट्रेच कर पाए। तो हम यहाँ पर अपना रिजल्ट किस यूनिट में रिपोर्ट करेंगे, यूनिट बता दो। जैसे पिछले की सेकंड्स थी, इसकी यूनिट बता दो, बोलो। <clears throat> तो यहाँ पर हम डक्टिलिटी जो चेक करेंगे एम एम या सेंटीमीटर, या फिर हम बोल सकते हैं हम लेंथ की टर्म में बात करेंगे। बिल्कुल सही बोल रहे हो, लेंथ की टर्म में बात करेंगे, है ना। तो हम क्या बोल सकते हैं कि, अ, डक्टिलिटी होती क्या है, ability of bitumen to be stretch without breaking, कि जब तक हम उसको स्ट्रेच कर सके बिना टूटे। तो जो हमने इसको ब्रिक्वेट को मैंने आपको जो भी बताया, जिसमें आप इस सैंपल को फिल करोगे, उसका एरिया जो होता है वो वन सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, कुछ स्टेट एग्जाम में पूछा गया है। और जब मैम आपने इस ब्रिक्वेट को एक साइड से फिक्स किया था और दूसरी साइड से आप लोड लगा रहे थे ताकि ये थिन वायर में कितना कन्वर्ट हो सके, तो किस रेट से आप उसको दूसरी तरफ को स्ट्रेच कर रहे हो, वो है हमारा फाइव सेंटीमीटर पर मिनट। एक मिनट में वो पाँच सेंटीमीटर आगे जाएगा। So distance in centimetre that the briquette can be stretched without the breaking is known as ductility. और डक्टिलिटी के लिए बोलते हैं कि जिस बिटुमिन का ग्रेड 45 है या उससे ज़्यादा है उसकी डक्टिलिटी 75 सेंटीमीटर होनी चाहिए एज पर आईआरसी। आप सेंटीमीटर में भी बता सकते हो, एमएम में भी बता सकते हो। मेन बात ये है कि डिस्टेंस या लेंथ की टर्म में बताना है। <coughs> बस इतनी मेन चीज़ है जो हमें याद रखनी है, ठीक है। एक्चुअल में अगर आप ये टेस्ट परफॉर्म करोगे कॉलेज में तो आपने कुछ इस तरीके से अपरेटस देखा होगा। एक बाथ टब होता है, उसमें पानी डालते हैं और साइड साइड में एक हीटर लगा होता है और हीटर से पानी गर्म होता है, जिससे हम टेम्परेचर एक कांस्टेंट मेंटेन करके रखते हैं। और फिर एक तरफ से ये देखो बिटुमिन का सैंपल, तीन सैंपल है, हमने इसको फिक्स किया हुआ है। अब यहाँ से कुछ लेंथ आएगी, यहाँ से आएगी, यहाँ से आएगी, तीनों का एक एवरेज वैल्यू निकाल लेते हैं। तो दोनों तरफ से हम इस तरफ से क्या कर रहे हैं, इस ब्रिक्वेट को स्ट्रेच कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है, ये है पेनिट्रेशन टेस्ट। अगर कोई आपसे पूछे कि जितने भी टेस्ट आप बिटुमिन के पढ़ोगे उन सभी टेस्ट में कौन सा टेस्ट है जो जिससे आप बिटुमिन की ग्रेडिंग को डिफाइन करते हो, जिससे आप बिटुमिन का ग्रेड बताते हो, तो आपका आंसर होगा penetration test. Penetration test same उसी तरीके से होता है जैसे सीमेंट पर initial setting time, final setting time test आप करते हो, बिल्कुल वैसा ही है, कुछ भी नहीं है। हमें क्या करना होता है इसमें, बेसिकली हमारा ये है बिटुमिन का सैंपल, ये हमारा बिटुमिन का सैंपल है। तो अगर आपने सीमेंट वो पर वो टेस्ट परफॉर्म किया है तो आप उससे बहुत अच्छे से इसको रिलेट कर सकते हो। तो ये मेरा बिटुमिन का सैंपल है, हमने उस पर एक नीडल है। अब देखना ये टेस्ट में ना एक चीज़ आपको शायद समझ नहीं आती होगी, ये वन टेंथ ऑफ एम एम क्या होता है। आधे लोग तो देखो इंटेलिजेंट है, मुझे नहीं पता, शायद सबको ही आती हो, पर अगर किसी को नहीं आती होगी तो अभी अगले पाँच मिनट में समझ जाओगे कि ये वन टेंथ का मतलब क्या है। तो मैंने क्या किया, बिटुमिन का सैंपल लिया, ऊपर एक नीडल है और ये जो नीडल है इसका वेट है सौ ग्राम, इसका वेट है सौ ग्राम, ठीक है। इस नीडल को बिटुमिन के सैंपल पर फ्रीली सस्पेंड करवा दिया। अभी ये हवा में ऊपर ऐसे रुकी हुई है। अब मैंने इसको फ्री नीचे की तरफ छोड़ दिया। कितने टाइम के लिए छोड़ा? सिर्फ पाँच सेकंड के लिए। जब मैम आप इसको फ्रीली सस्पेंड करा देंगे, जब मैम आप इसको फ्रीली सस्पेंड करवा दोगे तो ऑब्वियस सी बात है ना, नीडल तो हमारे बिटुमिन में पेनिट्रेट कर जाएगी, नीडल बिटुमिन में पेनिट्रेट कर जाएगी। अब पेनिट्रेट करेगी कुछ डेप्थ यहाँ पर नीचे। अब जितनी ज़्यादा पेनिट्रेशन है उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा बिटुमिन या उतना ही हार्ड ग्रेड होगा, बताओ। जितना ज़्यादा पेनिट्रेशन है उतना ही ज़्यादा क्या होगा मैम, जितना ही सॉफ्ट बिटुमिन है उतनी ही ज़्यादा पेनिट्रेशन होगी, उतनी ही ज़्यादा पेनिट्रेशन होगी, ठीक है। ये तो बात हमें क्लियर हो गई। तो पहली चीज़ जो याद रखनी है, पाँच सेकंड के लिए इसको फ्रीली सस्पेंड कराया जाएगा। स्टैंडर्ड टेम्परेचर सताईस डिग्री सेल्सियस मेंटेन होगा। सौ ग्राम नीडल का वेट है और इसको सौ ग्राम वाली नीडल को जब फ्रीली सस्पेंड करोगे, अगर सॉफ्ट होगा तो पेनिट्रेशन ज़्यादा होगी। टेस्ट के रिजल्ट को रिपोर्ट किया जाता है वन टेंथ ऑफ एम एम की टर्म में। वन टेंथ ऑफ एम एम का मतलब क्या है, अगर एक्चुअल में असेंबली देखें तो इस तरीके से दिखती है और इसमें आपने बिटुमिन का सैंपल फिल किया होता है। अब जब आपको सेटलमेंट चेक करनी है उसके लिए यहाँ एक प्रूविंग रिंग लगी है, ये प्रूविंग रिंग है। इनिशियली यहाँ पर रीडिंग ज़ीरो होगी जब हमारी नीडल इसमें पेनिट्रेट नहीं हुई है, क्योंकि उसमें पेनिट्रेशन ज़ीरो है। ऑब्वियस सी बात है, नीडल यहाँ पर ज़ीरो रीडिंग दिखा रही है, ठीक है। अब ध्यान से देखना क्या होता है, हम इसको वन टेंथ ऑफ एम एम इसलिए बोलते हैं, ये जो प्रूविंग रिंग है इसमें रीडिंग ज़ीरो है जब तक मेरी नीडल यहाँ पेनिट्रेट नहीं हुई। अगले ही पाँच सेकंड में नीडल पेनिट्रेट कर गई और हमार सॉरी ये वाली नीडल पेनिट्रेट कर गई और प्रूविंग रिंग ने अब हमें एक अलग रीडिंग दिखाई। मान लो ये वाली रीडिंग दिखाई, तो क्या ये कुछ नंबर ऑफ ग्रेजुएशन मूव हुआ, यस और नो? बोलो, क्या ये कुछ नंबर ऑफ ग्रेजुएशन मूव हुआ यहाँ से यहाँ तक? मान लिया ये कितने नंबर ऑफ ग्रेजुएशन मूव हुआ, इनिशियली जीरो पे था, ये पचास ग्रेजुएशन यहाँ पर मूव हो गया। अब मुझे ये बताओ, अब मुझे ये बताओ कि अगर यहाँ दो ग्रेजुएशन के बीच का जो गैप होता है, क्या हम उसी को ही लीस्ट काउंट बोलते हैं? सर्वे में बताया था ना लीस्ट काउंट क्या होता है किसी भी इंस्ट्रूमेंट का। तो यहाँ पर ये जो प्रूविंग रिंग है, अगर मैं पूछूं इसका लीस्ट काउंट मतलब इसमें दो कॉन्जिक्यूटिव ग्रेजुएशंस के बीच का गैप कितना है, और वो गैप यहाँ पर होता है पॉइंट वन एम एम। तो एक बात बताइए, अगर 50 ग्रेजुएशन मूव हुई तो कितना एम एम सेटलमेंट हुआ होगा? अगर मैम 50 ग्रेजुएशन मूव हुई, एक ग्रेजुएशन का मतलब पॉइंट वन एम एम है, तो 50 ग्रेजुएशन का मतलब कितना हो जाएगा? 50 का मतलब हो जाएगा मैम 50 मल्टीप्लाई बाय पॉइंट वन एम एम, तो ये आ जाएगा यहाँ से पाँच एम एम। इसका मतलब ये जो नीडल है ये कितना डेप्थ पेनिट्रेट कर गई, पाँच एम एम। तो वन टेंथ ऑफ एम एम और कुछ नहीं है, वन टेंथ ऑफ एम एम क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लीस्ट काउंट बता रहा है, मतलब ये पॉइंट वन एम एम वाली चीज़ है जो आपने अभी मल्टीप्लाई की। समझ में आई क्या हो, होती है पॉइंट वन एम एम, क्यों बोलते हैं इसको वन टेंथ ऑफ एम एम? अब अब जब मैंने एक बिटुमिन के सैंपल पर टेस्ट परफॉर्म किया, एक बिटुमिन के सैंपल पर टेस्ट परफॉर्म किया तो तीन से चार टेस्ट परफॉर्म किए और मेरे पास जो वैल्यू निकल कर आई वो एट एम एम से दस एम एम के बीच में आ रही है। तीन चार बार जब मैं रिजल्ट परफॉर्म कर रही हूँ रिजल्ट को, तो आठ से दस एम एम के बीच में मिल रही है। तो मैम इसको हम ग्रेड को लिखेंगे eighty by hundred, one tenth of M M, क्योंकि दस एम एम पेनिट्रेशन मतलब मैम वन बाय हंड्रेड, एट्टी एम एम, आठ एम एम पेनिट्रेशन एक बटे सौ, है ना। पाँच सेकेंड का मतलब है कि यहाँ थी पहले नीडल, ये था हमारा सैंपल, ठीक है। अब आगे क्या किया आपने, अब आपने इस नीडल को जहां पर ये फिक्स थी इसको फ्री छोड़ दिया, फिक्स थी इसको फ्री छोड़ दिया, फ्री छोड़ा कितने टाइम के लिए, सिर्फ पाँच सेकंड के लिए। आपकी यहाँ पर ये थी, मतलब आपने दस बजे शुरू किया था और आपने सिर्फ पाँच सेकंड के लिए इसको फ्री छोड़ दिया। अगले पाँच सेकंड में कितना ग्रेजुएशन मूव किया आपने वो रीड करना है, ठीक है। अब मैं क्या बात कर रही थी, अस्सी बाय सौ का मतलब है कि हमारी सारी रीडिंग एट एम एम से दस एम एम के बीच में आ रही है। अगर मैं लिखती हूँ लिखती हूँ यहाँ पर मैम फोर्टी बाई फिफ्टी ग्रेड, तो मेरे पास सारी रीडिंग्स कितनी पेनिट्रेशन के बीच में है, चार एम एम से पाँच एम एम। इन दोनों में से हार्ड ग्रेड कौन सा होगा, पेपर में पूछा जाता है, ये वाला ज़्यादा हार्ड बिटुमिन होगा या ये वाला।
तो मैम जिसमें पेनिट्रेशन ज़्यादा है 80 बाय 100 हमारा सॉफ्ट होगा, अगर आपसे 40 बाय 50 पूछा जाए तो वो हार्ड होगा, ऑब्वियस सी बात है। यहाँ से हम इसका ग्रेडिंग डिफाइन कर देंगे, ठीक है। पाँच सेकंड में एक ही वैल्यू आएगी, मैं ये बोल रही हूँ एक ही सैंपल पर तीन से चार बार टेस्ट परफॉर्म करो। ये सैंपल है, मैंने पाँच सेकंड के लिए उस पर ये किया और टेस्ट चेक कर लिया कितना आ रहा है। फिर से सैंपल को जहाँ से पेनिट्रेशन हुई थी उसको प्लेन करो, फिर से आप पाँच सेकंड के लिए टेस्ट करो, देखो कितना आ रहा है। एक ही टेस्ट को जब तीन से चार बार करते हो तो आपको कुछ वैल्यू मिलेंगी। एक ही टेस्ट को जब चार बार करके मैं एवरेज निकालूंगी तो मैं एक्यूरेसी के ज़्यादा पास पहुंच जाऊंगी। तो हर बार आपको पाँच पाँच सेकेंड टेस्ट करना है। समझ आया या अभी भी डाउट है? तो अगर आप तीन से चार बार टेस्ट को परफॉर्म कर रहे हो तो उतनी बार आपको ये पेनिट्रेट करवा के देखना पड़ेगा नीडल को, ठीक है। अब ये पेपर में आ रखा है क्वेश्चन कि अगर आपका बिटुमिन का ग्रेड में ए थर्टी इस तरीके से लिखा हुआ है, ए थर्टी, तो ए रिप्रेजेंट कर रहा है कि वो असम पेट्रोलियम से मैन्युफैक्चर किया गया है। अगर ए के अलावा कोई और लिखा होता है टर्म जैसे एस थर्टी, तो bitumen is manufacture from other than Assam petroleum, और ये आपका SSC JE या स्टेट में भी आता है, तो ध्यान रखना ये ए थर्टी भी हो सकता है, ए फोर्टी भी हो सकता है। अगर ए लिखा हो ना आगे ग्रेड के तो मतलब वो असम पेट्रोलियम से मैन्युफैक्चर किया गया है, ए स्टैंड फॉर असम, बिल्कुल सही बात है। अगला टेस्ट देखिए, softening point. Softening point test का मतलब हम ये इसलिए करते हैं ताकि हम ये चेक कर सकें कि कितने टेम्परेचर पर हमारा बिटुमिन सॉफ्ट हो रहा है, और उसके लिए आपका जो टेस्ट परफॉर्म किया जाता है वो किस एपरेटस पे किया जाता है। एपरेटस का नाम याद रखना, ring and ball apparatus. Ring and ball apparatus पे आप ये टेस्ट परफॉर्म करोगे। इसमें क्या करना होता है, आपको दिख रहा है एक थर्मोमीटर है जिसमें आपको ये नोट डाउन करना है कि कितने टेम्परेचर पर बिटुमिन सॉफ्ट हुआ। आपने यहाँ पर दो प्लेट्स नज़र आ रही है, ये प्लेट नंबर वन और नीचे वाली है प्लेट नंबर टू। ऊपर आपने क्या किया है, एक रिंग है और रिंग के ऊपर आप, ये रिंग है खाली रिंग, ठीक है, ये खाली रिंग है, इसमें मैंने बिटुमिन के सैंपल को फिल कर दिया, इस खाली रिंग में बिटुमिन के सैंपल को फिल कर दिया और उस रिंग को मैंने इस प्लेट के ऊपर प्लेस किया। रिंग के ऊपर किसको रख दिया, रिंग के ऊपर एक स्टील बॉल को यहाँ पर रख दिया। अब जैसे जैसे मैं इस सैंपल को हीट करते जाऊंगी, टेम्परेचर बढ़ाती जाऊंगी, मेरा बिटुमिन का सैंपल सॉफ्ट होता जाएगा। तो कितने टेम्परेचर पर ये बॉल ने नीचे वाली जो प्लेट है उसको टच किया। अब देखो, अब जब बिटुमिन सॉफ्ट होगा तो बॉल भी उसके साथ साथ नीचे की तरफ फ्लो करेगी, तो नीचे आया बिटुमिन भी आया, बॉल भी आई। कितने टेम्परेचर पर बॉल नीचे वाले प्लेट को टच करी, जो कि 2.54 सेंटीमीटर के गैप पर है, तो वो टेम्परेचर को कहते हैं सॉफ्टनिंग पॉइंट टेम्परेचर, ठीक है। ए रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा असम पेट्रोलियम से मैन्युफैक्चर किया गया।
अगर वो जलती रहे तो इसका मतलब फायर पॉइंट आ गया। तो पहले आता है फ्लैश पॉइंट और उसके बाद आता है फायर पॉइंट। जनरली अगर हम बात करें तो फ्लैश पॉइंट की वैल्यू क्या होती है? फ्लैश पॉइंट की वैल्यू होती है 175 डिग्री सेल्सियस, जो आप लोग बता रहे हैं। तो जब भी मैं साइट पर काम करूंगी तो मेरा जो टेम्परेचर रहेगा वो एक वन सेवेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस से भी 50 डिग्री सेल्सियस कम होना चाहिए जब आप इसे हीट करोगे। तो फ्लैश और फायर पॉइंट इसलिए निकाला जाता है ताकि ये चेक कर सकें कि कितने टेम्परेचर पर हम इस बिटुमिन के सैंपल के साथ काम करेंगे। क्लियर है? So the fire point is the lowest temperature at which application of test flame cause the bitumen to ignite and burn for at least 5 seconds under specified test condition. तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो अपरेटस का यूज़ किया जाता है वो Pensky Marten close cup apparatus use होता है। तो 175 से हमेशा टेम्परेचर क्या करना है, कम रखना है। Flash and fire point test हमारा नेक्स्ट टेस्ट था जो बिटुमिन पर परफॉर्म हम लोग करेंगे। ठीक है, तो अभी हम थोड़े से क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं क्योंकि आज टाइम भी हमारा ज़्यादा हो गया है। अगर कुछ बेसिक रहेगा तो मैं वो कल की क्लास में कवर कर दूंगी। कल भी सुबह 8 बजे क्लास होनी है हमारी। अभी रुक जाओ, अभी पोल भी नहीं स्टार्ट किया है ना, आंसर पहले आने लग गए। जोश देखिए क्विज करने का। तो आप कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। अभी हमने सॉइल पर जो टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं, एग्रीगेट पे जो परफॉर्म किए जाते हैं, और हमने बिटुमिन और टार का डिफरेंस देखा, और बिटुमिन पे कुछ फेमस जो टेस्ट होते हैं मैंने सिर्फ वो बताए। अभी बहुत चीज़ें हैं इसमें, अगर आप डिटेल में पढ़ो जो और चीज़ें भी सीखते हो, पर अभी हम सिर्फ उनको फिल्टर करके पढ़ रहे हैं जो हमारे अभी SSC JE के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। आप लोगों ने तो आंसर पहले ही बता दिया इस क्वेश्चन का। तो क्विज में आंसर करेंगे आप लोग कमेंट सेक्शन में, आंसर यहाँ पर मुझे पोल में मिल जाएगा। ठीक है, तो सीबीआर टेस्ट में जो वैल्यू कैलकुलेट की जाती है वो किन दो वैल्यू, किन दो पेनिट्रेशन पर निकाली जाती है? यस, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, eight 2.5 mm penetration और 5 mm penetration. At 2.5 mm penetration the load standard हम 1370 kg कंसीडर करते हैं। एट 5 mm पेनिट्रेशन यही वैल्यू हम 2055 kg मानकर चलते हैं। जब हम CBR वैल्यू निकालेंगे तो करेक्ट आंसर बन जाएगा मेरे पास ऑप्शन डी, सभी का सही है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये भी हमने एग्रीगेट की प्रॉपर्टी आज डिस्कस की थी। Aggregate impact value indicate which one of the following properties of aggregate. Poll आपको वहां नहीं शो होगा, आपको कमेंट में आंसर करना है। यहाँ पर अपने आप मुझे पता चल जाएगा कितने परसेंट लोगों ने सही बताया और आपका नाम भी आ जाएगा लास्ट में। ठीक है, जो आंसर सही बता रहे हैं और जो टॉप पर होंगे।
चलो, तो आपको सिर्फ कमेंट सेक्शन में आंसर दे, देना है जब आपको क्वेश्चन दिख जाता है। तो अगला है कि एग्रीगेट इंपैक्ट वैल्यू, तो रेजिस्टेंस अगेंस्ट सडन लोडिंग या इंपैक्ट लोडिंग, उसको हम टफनेस बोलते हैं। तो टफनेस करेक्ट आंसर बन जाएगा इसका ऑप्शन बी, बहुत सारे लोगों का सही आंसर है। अब रुक जाइएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा और फिर आप कमेंट में आंसर कीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए और इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। The penetration test on bitumen is used to determine. Penetration test इनमें से क्या डिटरमाइन करने के लिए किया जाता है? पेनिट्रेशन टेस्ट क्या डिटरमाइन करने के लिए किया जाता है? तो पेनिट्रेशन टेस्ट किया जाता है ग्रेड डिफाइन करने के लिए, डक्टिलिटी, विस्कोसिटी या none of above. Answer option C भी आ रहा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी अभी मैंने बताया पेनिट्रेशन टेस्ट से हम ग्रेड निकालते हैं, बताया भी था जब मैं पढ़ा रही थी आपको। तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए। जब मुझे ग्रेड बतानी है thirty by forty, eighty by hundred, eighty by hundred, thirty by forty, तो वो पेनिट्रेशन बता रहा है। अभी किसी ने मुझसे पूछा था कि मैम ए थर्टी ग्रेड है तो उसमें थर्टी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये थर्टी रिप्रेजेंट कर रहा है थ्री एम एम पेनिट्रेशन। वो है अभी क्लास में जिसने पूछा था, थर्टी रिप्रेजेंट कर रहा है थ्री एम एम पेनिट्रेशन। कैसे याद रखोगे? जैसे ही मैंने आपको ग्रेड वाला ये समझाया उसी के बाद ये एग्जाम्पल दे दिया था एस थर्टी एस फिफ्टी, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? अदर देन आसाम, और ए रिप्रेजेंट कर रहा है आसाम, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर बताइए। अगला है which of the following property of bitumen is related to Pensky Marten test. Pensky Marten cup apparatus या पेंस्की मार्टन टेस्ट में इसमें से किसकी वैल्यू निकाली जाती है? तो मैम यहाँ पर है ductility, softening point, flash and fire point test या फिर विस्कोसिटी। तो अभी हमने देखा था एक पर्टिकुलर टेम्परेचर होगा जिस टेम्परेचर पर बिटुमिन को जब आप हीट करोगे उसके वेपर्स में आपको एक फ्लैश नज़र आएगी, उस टेम्परेचर को फ्लैश पॉइंट बोलते हैं। और उसके बाद जब हम हीट करेंगे तो वो एटलीस्ट अगर फाइव सेकेंड्स तक बर्न होने लग जाए तो वो टेम्परेचर फायर पॉइंट होगा। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अब देखिए सारे टेस्ट जो हमने पढ़े हैं, यहाँ से अगर एक एक नंबर का स्टेट में क्वेश्चन आता है तो मैं मानकर चल सकती हूँ आप वो आंसर सही करके आएँगे, है ना। अगला सवाल देखिए, which of the following test is use to test the aggregate for its abrasion resistance. अगर मुझे एब्रेशन रेजिस्टेंस चेक करनी है तो कौन सा टेस्ट परफॉर्म करूंगी?
तो हमने यहाँ पर देखा था इंडिया में जो प्रेफर किया जाता है, इंडिया में जो प्रेफर किया जाता है that is Los Angeles aberration test, लेकिन इसके अलावा Dowel aberration test, Dori aberration test भी हमारे वो टेस्ट हैं जिससे हम एग्रीगेट का हार्डनेस निकाल सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या बनेगा? Option D. तो 81% ने सही दिया। ऑल ऑप्शंस भी देख लेना है, आपने ऑप्शन सी पर क्लिक कर दिया होगा ये लॉस एंजलिस देखने के बाद, पर ये भी चेक कर लेना है अगर ऑप्शन डी दिया है तो सारे ऑप्शंस पढ़ लो एक बार अच्छे से, ठीक है। ऑल ऑफ अबव अगर लिखा है। चलिए अगला सवाल देखते हैं और इस क्वेश्चन को देखिए। ये अभी अभी हमने देखा था एग्रीगेट्स का जब हम शेप टेस्ट पढ़ रहे थे। So if the least lateral dimension of aggregate is less than 0.6 times of their mean dimension, अगर least dimension 0.6 times of mean dimension से कम है, the aggregate is classify as, aggregate is, कितने इंटेलिजेंट हो आप लोग, है ना, और थोड़ा बहुत मेरे पढ़ाने से भी हो गए हो, अपनी तारीफ मुझे खुद कभी कर लेनी चाहिए। तो एग्रीगेट जो 0.6 times of their mean dimension से कम है उसका आंसर हो जाएगा फ्लेकी एग्रीगेट्स। सही आंसर है ऑप्शन बी और 97% लोगों ने सही आंसर दिया है, ठीक है। तो ये हो गया। और अगर मैं इलोंगेटेड के लिए पूछ लेती तो आंसर क्या करते, ये वन पॉइंट, अ, ज़ीरो पॉइंट सिक्स किससे रिप्लेस हो जाता, ये 1.8 से रिप्लेस हो जाता, और जिसका ग्रेटेस्ट डायमेंशन, लीस्ट की जगह ग्रेटेस्ट आता, is greater than 1.8 times of mean dimension, है ना। चलिए थोड़ा बहुत क्रेडिट ले रही हूँ और क्या ले रही हूँ, आपको कह रही हूँ कि चलो आप इतने इंटेलिजेंट कुछ लोग पहले से हो, कुछ लोग अभी हो गए हो, तो अच्छी बात है। अब देखिए, in A thirty grade the bitumen A stands for, A thirty grade में बिटुमिन ए क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, अभी दो ए, एक मिनट पहले ही बताया था इस क्वेश्चन से। तो मैम इसमें ए रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो बिटुमिन को बनाया गया है, मैन्युफैक्चर किया गया है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से, वो असम पेट्रोलियम से किया गया है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी होगा यहाँ पर, ठीक है। ये भी सभी का सही है। चलो अगले सवाल पर चलते हैं। अभी रुक जाइएगा, नहीं तो अगले में कमेंट आप, अगला क्वेश्चन का ऑप्शन आपका बी नजर आएगा, रुक जाइए अभी, ठीक है। चलो अगला सवाल देखिए। While conducting the softening point test on bitumen, the result is expressed in. Softening point अगर मुझे निकालना है तो रिजल्ट को एक्सप्रेस किस यूनिट में किया जाता है? तो अभी हमने देखा था कि ring and ball apparatus use किया जाता है और उसमें एक थर्मोमीटर भी था, और हम क्या नोट डाउन कर रहे थे कि दो पैरेलल प्लेट्स है, कितने टेम्परेचर पर जो आपका बॉल है वो नीचे वाली प्लेट को टच करेगा, जो कि 2.54 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। तो सही आंसर हो जाएगा टेम्परेचर। तो करेक्ट आंसर बन जाएगा टेम्परेचर। कितने टेम्परेचर पर बिटुमिन सॉफ्ट होता है वो है सॉफ्टनिंग पॉइंट, ठीक है।
अगला देखिए, <clears throat> अभी अभी बताया, ये तो आप ऐसे ही बता दोगे, ये तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ये एक्सप्लेन ही कर दिया, पिछले ही क्वेश्चन में मैंने एक्सप्लेन कर दिया है कि softening point of the bitumen is determined by durability, strength and toughness, ring and ball apparatus या नन ऑफ अबव। तो कितने टेम्परेचर पर बिटुमिन सॉलिड से लिक्विड कंसिस्टेंसी को अचीव करता है उसे भी डिफाइन करते हैं सॉफ्टनिंग पॉइंट से, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा रिंग एंड बॉल एपरेटस। इसके लिए और रुकने की ज़रूरत नहीं है और बढ़ते हैं हम फिर अपने आगे क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल देखिए, रुक जाइए अभी। So minimum value of the flash point, flash और फायर पॉइंट देखे थे, तो minimum value of the flash point of the bitumen based on IS specification. IS specification के बेसिस पर आपका minimum value of flash point कितना पड़ा था अभी अभी हमने। तो देखो जब आप साथ साथ वैल्यूज लिख रहे हो आपको याद भी हो रही है और आप क्वेश्चंस भी कर पा रहे हो, स्पेशली जब आप कोई थ्योरी वाला टॉपिक पढ़ रहे हो। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 175 डिग्री। लेकिन जब भी हम बिटुमिन के साथ काम करेंगे साइट पर तो इससे भी हम कुछ टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस को कम रखेंगे, ठीक है। तो सही आंसर बन गया इसका ऑप्शन सी। आज बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है आपका, आज लग रहा है कि हाँ ठीक रिस्पॉन्स दे रहे हो आप लोग। चलिए अगला सवाल देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है which of the following represent the hardest grade. Hardest grade बताना है और ग्रेड कैसे डिफाइन करते हैं पेनिट्रेशन टेस्ट से, और पेनिट्रेशन टेस्ट से आपने ये कुछ वैल्यूज देखी तो इन सब में जो सबसे कम पेनिट्रेशन होगा वो हार्डेस्ट ग्रेड होगा। चेक करिए क्या वैल्यू होगी सही आंसर। ठीक है, तो सभी का आंसर ऑप्शन ए है। <clears throat> थर्टी बाई फोर्टी का मतलब है कि बिटुमिन का जो पेनिट्रेशन टेस्ट कर रहे हो, पेनिट्रेशन वैल्यू तीन से चार एम एम के बीच में है, इसका मतलब है छः से सात एम एम के बीच में। तो सबसे कम पेनिट्रेशन इसमें, तो हार्डेस्ट ग्रेड थर्टी बाई फोर्टी होगा और सही आंसर मेरे पास ऑप्शन ए बन जाएगा। ऑप्शन सी कैसे बता रहे हो, एटी बाई हंड्रेड कैसे होगा? सी क्यों बताया आपने? आपसे हार्डेस्ट ग्रेड पूछिए ना, हार्डेस्ट का मतलब है जिसमें मिनिमम पेनिट्रेशन हो, तो आंसर ऑप्शन ए बनेगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो। During the CBR test, the load sustained by using <clears throat> remolded specimen as 5 mm penetration is 50 kg. 5 mm penetration का लोड दिया है और सीधा 5 mm से पूछा है उसने CBR वैल्यू निकालो। अब मैं पोल स्टार्ट कर रही हूँ, थोड़ा टाइम आपको मिल गया क्वेश्चन पढ़ने का, अब आपको सिर्फ कैलकुलेट करना है। आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड लोड की वैल्यू पता होनी चाहिए, वो यहाँ पुट करोगे और तो CBR निकल जाएगा।
आपको 5 mm पेनिट्रेशन पर लोड दिया हुआ है, 5 mm पेनिट्रेशन पर लोड दिया है। कुछ लोग आंसर बी बता रहे हैं और कुछ लोग आंसर डी बता रहे हैं। तो आपको अगर स्टैंडर्ड लोड याद है तो आप आंसर कर सकते हो। इसका 50 है। ठीक है, चलो मुझे तो आंसर मिल गया। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मैम? जब हमें सीबीआर निकालना है, स्पेशली इसने 5 mm के लिए ही बोला है, तो 2.5 वाला लोड नहीं लगाएंगे और वो लगा भी नहीं सकते लोड, हमें पता ही नहीं है कितना आएगा। तो 5 mm के लिए 50 है, divided by standard load 2055 KG multiply by 100 कर दो, तो यहाँ से CBR at 5 mm penetration आपके पास 2.4% के आसपास आ रहा है क्या? ऑप्शन ए कहाँ से आ रहा है अतुल चौहान? मुझे भी बता दो 10 कैसे निकल कर आ रहा है। हाँ, कैसी वैल्यू पुट करी है कि 10 आ जाएगा, बताना ज़रा। तो 2.4% मेरे पास निकल कर आ रहा है। 5 mm के लिए स्टैंडर्ड लोड की वैल्यू 2055 केजी होती है, तो हम यहाँ पर मार्क कर देते हैं हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, जो कि मुझे मैक्सिमम लोगों का गलत दिखाई दे रहा है। आपने 5% आंसर दिया क्या? आपने 5% कैसे आंसर दिया? 2250 नहीं, 2055 केजी। मैंने कहा था कि जब पढ़ रहे हैं तो साथ साथ वैल्यूज लिखते जाइए। तो आंसर हमारे पास ऑप्शन डी बनेगा। ठीक है, चलो एक ही न्यूमेरिकल था और उसमें सबने गलत कर दिया। अब सवाल देखिए, specific gravity of the bitumen, bitumen की स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है? अभी देखा था हमने बिटुमिन और टार के बीच में डिफरेंस, तो वहां से समझना है बिटुमिन की स्पेसिफिक ग्रेविटी किसके बीच में लाई करती है, 0.97 से 1.03। और इतने बढ़िया से ऑप्शन लिखे हैं कि हमारी नज़र ही यहाँ पर जाएगी और कुछ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। तो 0.97 से 1.03 के बीच में लाई करती है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हमारे पास। ठीक है, तो एक बार आज के लीडर बोर्ड चेक करते हैं। तो आज हमारे क्विज के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। अब अपनी एंड से आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिएगा जहाँ से भी करना चाहते हो। मटेरियल्स के मैक्सिमम क्वेश्चंस हमने क-, आपके कवर हो गए होंगे, ठीक है। और जो नहीं हुए वो आप क्वेश्चंस देखिए, उसका थोड़ा बहुत थ्योरी आपको जिस भी रेफरेंस बुक में मिल जाता है वहाँ से पढ़कर कवर कर सकते हो। मैंने इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करवा दिया आपको। एक बार देखते हैं कि आज की लीडर बोर्ड। अब देखिए, आप सबको ना उत्कर्ष से डरने की ज़रूरत है। ये जो उत्कर्ष कुमार है, पिछले 3 से 4 दिन में अगर हम देखें तो वो टॉप 3 पर ही है, ठीक है। तो अब सभी को यहाँ पर ध्यान देना है कि अब कंपटीशन आपको क्लास में भी दिख रहा है, कुछ तो क्लास में दिख ही नहीं रहा होगा, कुछ लोग रिकॉर्डेड देख रहे होंगे और कुछ लोग अपने आराम से टेस्ट दे रहे होंगे। पर यहाँ अगर मैं क्लास की बात करूँ तो ये मुझे नज़र आता है। आज टॉप जो किया है वो कोई नए हैं, नाम उनका नहीं लिखा है आपने, आप टेक 0505 नाम से आए हैं और आज फिर से सूर्या प्रवीण कश्मीर थर्ड नंबर पे आ गया, जो आई थिंक हमारी highway की दूसरी या तीसरी क्लास में थे, है ना? सेकेंड या थर्ड क्लास में थे आप, तब भी आपने टॉप थ्री में अपना नाम लाया था। चलिए इसके बाद है अक्षय। आज अभी मीना टॉप टेन से पहले पाँच से नीचे होते थे, आज आप टॉप फाइव में आ गए हो। आज द कश्मीर भी टॉप टेन में आ गए हैं। आज कॉन्सेप्ट ऑफ फिजिक्स ने बहुत अच्छा इम्प्रूव किया है। आप तो नीचे रहते थे, दस से नीचे, पंद्रह से नीचे, आप टॉप टेन में आ गए हो। आदिल वेरी गुड, ठीक है। आज कैप्टन, आज कुछ लोगों का इम्प्रूवमेंट हुआ है। लव कुमार अभी भी गलती कर रहे हो या फिर थोड़ा लेट आंसर करते हो? ज़्यादा नीचे हम जाएंगे नहीं, है ना, इतना नीचे नाम नहीं देखने चाहिए, आपको भी शायद बुरा लग जाएगा जिनका ज़्यादा नीचे नाम होगा। तो टॉप थ्री में जो आए हैं सबको कॉन्ग्रेचुलेशंस, और गलतियां कम करो अपनी, इम्प्रूवमेंट करो डेली। और ये देखो कि यहाँ पर जो गलती हो रही है, क्लास में जो गलती हो रही है, अपने आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हुए जो गलती हो रही है, वो दूसरी बार नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि पेपर में नहीं जाके करूँगा, यहाँ कर लेता हूँ। आज जो की वो कल नहीं होनी चाहिए, उसको बोलते हैं इम्प्रूवमेंट। जो कल गलती करी वो परसों नहीं होनी चाहिए, तभी एग्जाम तक जाके आप सीख जाओगे कि कहाँ कहाँ गलतियाँ होती है और कहाँ मुझे बचना है गलतियों से, ठीक है। <clears throat> अच्छा, फिर ये टाइम और टाइमिंग का कुछ वो होगा, क्योंकि आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहता है, मैं देखती हूँ क्लास में लव कुमार, तभी मैं देखती हूँ कि लेकिन रैंक की बारी वो नीचे क्यों चला जाता है। अच्छा, कैप्टन ने कहा है उनका फ़ोन हैंग कर रहा था, ये प्रॉब्लम भी हो सकती है, जेन्युइन है, मैं मान सकती हूँ, ठीक है, फ़ोन हैंग कर सकता है। चलो, लेट्स लर्न टुगेदर ने भी ऐसे ही कहा है, मतलब आपका मानना ये है कि यहाँ कुछ गलत चल रहा है हिसाब। हाँ, लेट्स लर्न टुगेदर एक बार आपको चेक करते हैं, आप रोज़ मेरी क्लास में आते हो तो आपका नाम कहाँ चला गया ये? अगर आपका एक ही गलत हुआ था, चलो हो सकता है, अब मैं मैंने इस पोल को नहीं बनाया है, अगर जो भी है आपको पता है कि आपके अगर ज़्यादातर क्वेश्चन सही थे तो वहाँ से खुश रहिए, ठीक है। चलिए, तो और जो लोग अभी क्लास में पहली बार आए हैं और मेरे साथ टेलीग्राम पर कॉन्टेक्ट कनेक्ट में नहीं है, तो सिमरन मैम पी डब्ल्यू सर्च कर सकते हो आप टेलीग्राम पर, एम कैपिटल आएगा, P W capital, S capital, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा एक ग्रुप है, कोई भी क्वेरी हो आप यहाँ पर पूछ सकते हो। जब जब हमारे लाइव क्लासेस होंगी, जो भी लाइव क्लासेस होंगी उन सभी का लिंक आपको यहाँ मिल जाएगा, क्लास के नोट्स आपको मिल जाएंगे। ये टेलीग्राम आपको यहाँ पर शो होगा कुछ इस तरीके से अगर आप देखोगे, ठीक है। और <clears throat> अभी जैसे ही हमारा क्रैश कोर्स कंप्लीट होता है तो क्रैश कोर्स के कंप्लीशन के बाद हमें आ, क्योंकि आपके मैक्सिमम सब्जेक्ट्स रिवाइज हो गए हैं, कुछ सब्जेक्ट्स बचे हैं अभी लाइंड अप हैं, तो उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे।
और मैराथन सेशंस में एक बार फिर से सारे इंपॉर्टेंट फार्मूलाज और कॉन्सेप्ट्स का रिवीजन करेंगे। तो वो क्लासेस कब कब होंगी, क्या उनका टाइमिंग रहेगा, वो सारी चीज़ें मैं टाइम टू टाइम यहाँ पर शेयर करती रहती हूँ, तो आप इस ग्रुप में कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। और क्रैश कोर्स के कंप्लीट होने के बाद ही और भी जो चीज़ें प्लान की गई हैं उससे आपकी तैयारी और अच्छी होगी और रिवीजन आप और अच्छे से कर पाओगे। तो कल हमारा highway engineering का लास्ट क्लास रहेगी, उसके बाद एक नया सब्जेक्ट शुरू होगा। <clears throat> तो कल हम पेमेंट डिज़ाइन के बारे में, पेमेंट डिज़ाइन में बहुत चीज़ें नहीं पढ़नी है, पेमेंट डिज़ाइन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ना SSC JE के लिए और ज़्यादातर ना स्टेट में पूछा जाता है। तो उसमें आपको कुछ ही इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं जो पढ़ने हैं। रिजिड पेमेंट के बारे में थोड़ी बहुत डेफिनेशंस और फार्मूलाज, जॉइंट्स कौन से होते हैं, कौन सी बार्स होती हैं, कहाँ प्रोवाइड की जाती हैं, तो उसका एक बेसिक आइडिया हम कल की क्लास में लेंगे और फिर हम लोग अपना highway engineering कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो आज के, हाँ, आज के सेशन को होगा, एनवायरनमेंट भी होगा, सारे सब्जेक्ट्स होंगे। जब आपका आई थिंक थर्टीन फोर्टीन तक जब भी आपका एक क्रैश कोर्स कंप्लीट होता है उसके बाद फिर आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का रिवीजन और मैराथन में आपके इंपॉर्टेंट फार्मूलाज का रिवीजन, ये सीरीज़ चलती रहेगी आपके एग्ज़ाम आने तक, ताकि आपका रिवीजन भी होता रहे हर तरीके से, क्योंकि थ्योरी आपने पढ़ ली है, अब आप क्वेश्चंस रिवाइज करोगे, उसके बाद आप एक बार मैराथन में सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करोगे तो प्रॉपर रिवीजन हो जाएगा सारी चीज़ का, ठीक है। <clears throat> Thank you so much tech zero five zero five, ठीक है। चलिए तो एंड करती हूँ अभी की क्लास और कल की क्लास में मिलते हैं सुबह आठ बजे, आ जाना पूरा टाइम से, और कल हम अपना पेमेंट डिज़ाइन पढ़कर highway engineering को कंप्लीट करेंगे। आज के सेशन को यहीं पर एंड करती हूँ। कोई भी डाउट रहा होगा तो आज की ही क्लास में आप कमेंट सेक्शन में उसको लिख दीजिएगा और वहाँ पर आपको आंसर मिल जाएगा, नहीं तो कल की लाइव क्लास में आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए एंड करते हैं आज का सेशन। अच्छे से पढ़ाई करिए। Thank you so much everyone and all the very best आपको आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। Thank you so much.